सो गाइस स्टार्ट करते हैं पेपर वन के पहले टॉपिक से। भुवनेश्वर लिंगराज मंदिर जो हमें देखने को मिल रहा है, वहां पर महाशिवरात्रि हुई थी, तो इसलिए लिंगराज मंदिर का ये टॉपिक news में है। तो लिंगराज मंदिर से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आपको पता होनी चाहिए। और आपको बता दें गाइस कि लिंगराज मंदिर के बारे में पहले भी हम लोग को news देखने को मिल चुकी है पास्ट में, तो जो भी रिपीटेड news होती है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है Examination पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आप लोग को ये news बहुत ध्यान से जो है वो समझनी है। तो क्या-क्या चीजें आपको याद रखनी है। पहली बात तो लिंगराज मंदिर जो है वो किसका मंदिर है, तो भगवान शिव को समर्पित ये मंदिर हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। दूसरी बात, इसको किसके द्वारा बनाया गया था लिंगराज मंदिर को? लिंगराज मंदिर कहाँ पर, ये तो बता दिया ना मैंने आपको, भुवनेश्वर में है, याद रखना। लिंगराज मंदिर जो है वो किसके द्वारा बनाया गया था? तो देखो सोम वंश के, सोम वंश के राजा हैं, राइट, यायति केशरी या फिर जजाति केशरी के नाम से ये जाने जाते हैं। इनके द्वारा इस मंदिर का निर्माण किया गया था, ठीक है। लाल पत्थर से बनाया गया था ये मंदिर, रेड स्टोन से बनाया गया है। और कलिंग स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर का ये क्लासिक एग्जाम्पल के तौर पर हमें देखने को मिलता है। कलिंग शैली की वास्तुकला का ये एक बेहतरीन जो है वो उदाहरण हम लोग को देखने को मिलता है। और देखिए गाइस, अभी मैं आप लोग को एक टास्क दे रहा हूं, आप जब भी ये लेक्चर सुनते हो मेरा तो आप अपने पास पेन और पेपर लेकर जरूर बैठा करो, क्योंकि ये लेक्चर जो होते हैं आपके Current Affairs के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर होते हैं। इनको बिल्कुल भी आपको स्किप नहीं करना है, क्योंकि इन्हीं जो भी टॉपिक्स मैं कवर कराता हूँ इन्हीं से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन जो है वो Civil Services के अंदर पूछे जाएंगे, and that is for sure. और ना ही सिर्फ Current Affairs से रिलेटेड बल्कि स्टैटिक पोर्शन में भी आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जो जो चीज मैं बताता हूँ वो करते चला करो। तो लिखो आप कलिंग स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर। ये कलिंग स्टाइल के बारे में कम से कम पांच से छह बार जो है वो news में चीजें आ चुकी हैं। तो आपसे Kalinga style art and architecture में कलिंग स्टाइल के बारे में पूछा जा सकता है। तो आज ही आपको कलिंग स्टाइल के बारे में नोट्स बना के रख देने हैं। तो ये आपका अभी का एक टास्क है, ठीक है। तो लिख लो कि आज आपको कलिंग आर्किटेक्चर के बारे में या कलिंग स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर के बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। ये मंदिर के नॉर्थ की तरफ आप देखोगे तो आपको बिंदु सागर लेक दिखाई देगी, बिंदु सागर झील दिखाई देगी। याद रखना, क्वेश्चन अगर आ जाए बिंदु सागर झील कहां पर है तो भुवनेश्वर ध्यान में रखना है आपको। और इसके अलावा गाइस इस मंदिर में भगवान विष्णु की प्रतिमाएं भी स्थापित है, इमेजेस है भगवान विष्णु के। और ये बेसिकली जगन्नाथ मंदिर के कारण हमें ये चीज देखने को मिलती है, क्योंकि जगन्नाथ मंदिर जो है वो बारहवीं सेंचुरी में जगन्नाथ मंदिर जो है गंगा रूलर्स के द्वारा बनाया गया था बारहवीं सेंचुरी में, राइट, गंगा शासकों के द्वारा बनाया गया था। और ये जगन्नाथ मंदिर और वैष्णविज्म जो काफी तेजी से फैल रहा था, तो उसके कारण से भी ये बात बताई जाती है कि विष्णु भगवान की भी मूर्ति इस स्थान पर है, राइट, यहीं पर ही ओडिशा के अंदर। तो ये चीज आप लोग को थोड़ी सी ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो ये दो तीन चार इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, वो आप लोग को थोड़ा सा ध्यान में रखना है। अब बात करेंगे स्पेस हुरिकेन के बारे में कि स्पेस हुरिकेन जो है वो क्या है।
राइट। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ध्यान से सुनिएगा। चाइना के साइंटिस्ट ने अभी रिसेंटली डिस्कवर किया है स्पेस हुरिकेन, मतलब यानी कि स्पेस के तूफान को डिस्कवर किया है और पहली बार इस प्रकार का तूफान जो है वो डिस्कवर किया गया है नॉर्थ पोल में, बताया जा रहा है। इससे पहले सिर्फ ये माना जाता था कि स्पेस के जो हुरिकेन्स होते हैं, यानी कि स्पेस में आने वाले जो तूफान होते हैं, वो सिर्फ एक थियोरेटिकल फिनोमेना है, यानी कि प्रैक्टिकली वो पॉसिबल नहीं है। बट अब एक रिपोर्ट सामने आ रही है जिसके थ्रू बताया जा रहा है कि स्पेस में एक तूफान आया है, राइट, भवंडर स्पेस में हम लोग को देखने को मिला है। तो इससे जुड़े कुछ फैक्ट्स हम लोग जानते हैं। तो रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ये बताया गया कि ये जो तूफान जो आया है ये 600 माइल्स का था, 600 माइल्स तक हम लोग को ये देखने को मिला था, फैला हुआ था, यानी कि 600 माइल के एरिया पर पूरा ये तूफान जो है वो आया हुआ था। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है, बहुत बड़े एरिया पर फैला था ये, राइट। और इसके अलावा इसने चार्ज इलेक्ट्रॉन्स की वर्षा करी थी और लगभग 8 घंटे तक चार्ज इलेक्ट्रॉन्स की वर्षा हुई। अब ये चार्ज इलेक्ट्रॉन की वर्षा का क्या तात्पर्य है, तो आप देखते हैं गाइस कि ये इस प्रकार की लाइटिंग कई बार हमें स्पेस में देखने को मिलती है। इस पर मैं काफी डिटेल में ऑलरेडी एक लेक्चर बना चुका हूं, एक इस टॉपिक को पर पूरी प्रॉपर तरीके से एक्सप्लेनेशन मैंने दी, दी हुई है ऑलरेडी आप लोगों को। तो पहले तो मुझे बताओ, अभी थोड़ी देर बाद इसका आंसर आपको पता लग जाएगा। पहले बताओ, स्पेस में वो जो रंग बिरंगी लाइटें होती है ना, कुछ कुछ समय पर वो रंग बिरंगी लाइटें हम लोग को नॉर्थ पोल और साउथ पोल में स्पेस में देखने को मिलती हैं। तो आप, आपसे एक क्वेश्चन है, उनको क्या बोलते हैं, उस फिनोमेना को क्या बोलते हैं, वो रंग बिरंगी लाइटें जब स्पेस में हम लोग को नजर आती हैं, राइट। और नॉर्थ पोल में और साउथ पोल में ये हमें देखने को मिलती है। नॉर्थ पोल में इस लाइट का अलग नाम है और साउथ पोल में इस लाइट का अलग नाम है। तो क्या इन, इन लाइट के दोनों नाम है, नॉर्थ पोल वाले और साउथ पोल वाले? तो उसका भी आंसर आप नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताइए जरा, राइट। तो देखो यही, यही चार्ज इलेक्ट्रॉन्स है जब हमें देखने को मिलता है कि जिस समय वो लाइटिंग वगैरह होती है, राइट। और ऑरोरास जिसको हम लोग बोलते हैं बेसिकली, अरोड़ा मत बोलने लगना, अरोड़ा नहीं ऑरोरास वो होता है, राइट। तो बोरेलिस ऑरोरास और ऑस्ट्रेलिस ऑरोरास, तो ये आपने शायद होपफुली आंसर लिखा होगा। नीचे साउथ पोल में होने वाले जो इस प्रकार की लाइट इवेंट्स होते हैं उसको ऑस्ट्रेलिस ऑरोरास बोलते हैं, वो ऑस्ट्रेलिस ऑस्ट्रेलिया से पड़ा है। और नॉर्थ पोल में होने वाली जो लाइटिंग वगैरह के इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं उसको बोरेलिस जो है वो कहा जाता है। याद आ रहा है कि नहीं आ रहा? तो ये वाली बात है। तो उसी प्रकार की कुछ लाइटिंग वगैरह, चार्ज इलेक्ट्रॉन्स वगैरह जो है उसकी वर्षा 8 घंटे तक चलती रही, ये चीज यहाँ पर बताई गई है। और इसमें लाइटिंग वाइटिंग कैसे होती है, कैसे ये जो लाइटिंग हम लोग को देखने को मिलती है, इस प्रकार की ऑरोरास कैसे बनते हैं, कैसे हमें देखने को मिलते हैं, तो उस पर मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, अभी थोड़ी देर से आपको बता दूंगा कहां पर आपको मिल जाएगा, don't worry about it. But, but अभी के लिए जो ये टॉपिक है जो news में आया है वो स्पेस हुरिकेन से रिलेटेड है कि स्पेस में हम लोग को तूफान देखने को मिला है। तो स्पेस में भी जो तूफान था उसको रिकॉर्ड किया गया अभी रिसेंटली, तो काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहली बार इस प्रकार का रिकॉर्ड, अ, हमें मिला है और अभी तक थियोरेटिकल फिनोमेना था और प्रैक्टिकली पहली बार हुआ है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके GS paper 3 point of view से भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, राइट। तो आप की फैक्ट्स की बात करें तो मैंने आपको एक फैक्ट ऑलरेडी बता ही दिया कि 600 माइल्स तक फैला हुआ था ये और 8 घंटे तक इसने वो लाइटिंग इफेक्ट जो है वो दिखाया। और स्पेस हुरिकेन जो था ये काउंटर क्लॉकवाइज था, जैसे एक घड़ी जो चलती है ना इस डायरेक्शन में, तो ये काउंटर क्लॉकवाइज हम लोग को देखने को मिला था, राइट। और इसकी स्पीड 4700 माइल्स पर घंटे की रफ्तार से थी, यानी ये ऐसे ऐसे बहुत तेजी से जो है वो घूम रहा था। स्पीड जो थी इसकी सैंतालीस सौ माइल्स पर आवर की हमें देखने को मिली थी। तो ऐसा इस रिपोर्ट में सामने आया चीज़ है, राइट। और हुरिकेन जो है वो स्पेस में डायरेक्टली नॉर्थ पोल के नॉर्थ पोल के जस्ट ऊपर जो है वो नजर आ रहा था। तो ये चीज़ हम लोग को देखने को मिली। अब इसका क्या महत्व है इस प्रकार की खोज का? तो इस प्रकार की खोज से साइंटिस्ट को मौका मिला है कि सूर्य जो है, सूर्य किस प्रकार से धरती के एटमॉस्फेयर को अफेक्ट कर, करता है, तो उसको जानने का मौका मिला। दूसरी बात, और डिटेल्स पता लग रही है साइंटिस्ट रिसर्चर को कि स्पेस का वेदर जो है वो किस प्रकार से, जब स्पेस के वेदर में चेंजेस आते हैं, स्पेस में तूफान आते हैं, तो किस प्रकार से हमारी सैटेलाइट्स के लिए खतरा है, या फिर और भी जो दूसरे ऑब्जेक्ट्स हम लोग को देखने को मिलते हैं जो धरती के ऑर्बिट पे या थोड़ा सा दूर जो है वो मूव कर रहे होते हैं हमारे, राइट, ह्यूमन मेड ऑब्जेक्ट्स, तो उनको किस प्रकार से खतरा हो सकता है कि स्पेस में अगर कुछ मतलब वेदर वगैरह चेंज होता है तो उससे, राइट। अब तो ये वाली चीज़ तो आपको पता लग गई नहीं रिपोर्ट में क्या क्या चीज़ें थी। अब मैं आपको एग्जैक्टली बताता हूँ कि ये स्पेस हुरिकेन्स है क्या। होपफुली आपने जो है वो अभी जो जिस प्रकार से मैंने समझाया उसी में आपको एक आइडिया लग गया होगा कि ये स्पेस हुरिकेन्स होते क्या है, राइट। तो देखो होता क्या है कि सूर्य से बहुत तेजी से विंड आती है, सोलार विंड जिसको हम लोग बोलते हैं, सूर्य से विंड निकलती है, हवा निकलती है सूर्य से तेजी से, राइट। और ये बेसिकली हमारी धरती का जो मैग्नेटिक फील्ड होता है, धरती की एक मैग्नेटिक फील्ड है, धरती की मैग्नेटिक फील्ड आपने इसके बारे में जो है वो पढ़ा भी होगा, अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड के बारे में, और पहले भी पास्ट लेक्चर्स के दौरान मैंने आपको पढ़ाया भी हुआ है। तो धरती की जो मैग्नेटिक फील्ड होती है तो उसके साथ सूर्य की जो वो होती है, विंड होती है, वो इंटरैक्ट करती है। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलती है, तब उस समय इस प्रकार के इफेक्ट सामने नजर आते हैं। और जब मैंने आपको पहले भी जब पढ़ाया हुआ है ऑरोरस इफेक्ट के बारे में, जब मैं आप लोग को पढ़ा रहा था, राइट, तो उसमें भी मैंने आपको बताया हुआ है कि ये सब जो लाइटिंग निकलती है वो इसी कारण से निकलती है कि धरती की जो मैग्नेटिक फील्ड है उससे इंटरेक्शन हम लोग को सोलार विंड का देखने को मिलता है। इवन धरती का जो एटमॉस्फेयर है उससे इंटरेक्शन हम लोग को सोलार विंड का देखने को मिलता है। इसमें हाइड्रोजन का एक मेन रोल है। तो वो आप पढ़िएगा, जिन स्टूडेंट ने नहीं पढ़ा, जिनने पढ़ लिया वो एक बार रिवाइज करिएगा, अभी बता दूंगा मैं आपको वो सब चीज़ें कहाँ पे मिलेगी आपको, राइट। बाकी अभी के लिए जानो कि स्पेस हुरिकेन्स में होता क्या है, सन से आने वाली जो हवा होती है जिसको हम लोग सोलार विंड बोलते हैं, तो सोलार विंड जो होती है उसका हम लोग को क्या चीज देखने को मिलती है, सोलार विंड, उसका इंटरेक्शन देखने को मिलता है धरती की मैग्नेटिक फील्ड के साथ, ठीक है, फर्स्ट पॉइंट। सेकेंड पॉइंट, ये एक बहुत बड़े आकार का तूफान हम लोग को देखने को मिलता है, बहुत ह्यूज होता है, फनल लाइक होता है। फनल, फनल आपने देखा हुआ है, वहां पे आप लैब वगैरह गए होगे बचपन में, तो वहां पे फनल हम लोग को देखने को मिलता है। केमिस्ट्री की लैब वगैरह नहीं गए? अरे यार ये तो वो बना दिया मैंने, ये मेरे ख्याल से मैंने वो बना दिया था, वो वाइन का ग्लास होता है ना, वो बन गया था, राइट। तो वो भी कुछ इसी प्रकार का कुछ होता है। मेरी, मेरा डायग्राम जो है वो काफ़ी ख़राब है, राइट। तो इस टाइप का फनल ऐसे ही कुछ होता है ना, फनल ऐसे ही ये, ये फनल हम लोग को देखने को मिलता है। तो अब तूफान क्या है, तूफान भी कुछ इसी प्रकार का हम लोग को नजर आता है, राइट। तूफान को भी अगर आप देखोगे, बचपन में ड्राइंग बनाई होगी तूफान की, शक्तिमान बनाया होगा, तो वो इसी प्रकार का हम लोग को देखने को मिलता है। तो ये क्या हो गया, ये तूफान हो गया, राइट। तो यही चीज हम लोग को इसकी देखने को मिलती है कि ये फनल लाइक है, स्पाइरल जियोमैग्नेटिक स्ट्रॉम ये हम लोग को देखने को मिलता है। स्पाइरल, स्पाइरल वाली वो बाइंडिंग कराई होगी ना आपने, स्पाइरल बाइंडिंग, तो इसी प्रकार की चीज होती है, बट ये बहुत बड़े आकार की हम लोग को देखने को मिलती है, है कि नहीं। तो ये वाली बात है। और जो खबरी पॉडकास्ट पे सुन रहे होंगे इस ऑडियो को, तो आप समझ गए होंगे जिस प्रकार से मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, क्योंकि खबरी पॉडकास्ट में ऑडियो आता है तो उसमें ये डायग्राम वगैरह बना तो सकते नहीं है, दिख नहीं पाएगा वो डायग्राम वगैरह। तो जो स्टूडेंट ऑडियो सुन रहे होंगे इसका लेक्चर का, तो आप समझ गए होंगे कि मैं क्या चीज़ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि इस तरीके से मैं बताता हूँ तो समझ में आ ही जाता होगा। ठीक है, आगे की बात करें तो, और ये कहाँ पर होता है? ये बेसिकली पोलार आयनोस्फीयर जो होता है धरती का, उसके ऊपर हम लोग को नजर आता है, राइट। और काफ़ी क्वाइट कंडीशन वहां पर होती है, यानी कि मतलब जो हवाएं वगैरह जो होती है, क्योंकि वो ऑब्वियस बात है स्पेस में तो वैसे भी हवा नहीं है, वो तो सोलार विंड हम लोग को देखने को मिलती है, उस पर अभी स्टडी चल रही है कि किस प्रकार से ये अफेक्ट करती है, राइट। एटमॉस्फेयर वगैरह को, धरती की मैग्नेटिक फील्ड को किस प्रकार से अफेक्ट करती है, धरती के इवन एटमॉस्फेयर को किस प्रकार से अफेक्ट करती है, सैटेलाइट्स वगैरह जो हैं उनको कैसे नुकसान हो सकता है सोलार विंड से, राइट। तो ये सब चीज़ें पर अभी स्टडी चल रही है, और ये जो चीज़ सामने आई है स्पेस का जो हुरिकेन, स्पेस का जो तूफान सामने आया है, तो उससे काफ़ी कुछ चीज़ें जो है वो मिलेंगी पता करने के लिए साइंटिस्ट रिसर्चर को। तो चलो एक और क्वेश्चन का आंसर लिख कर बताओ। तो हमारे एटमॉस्फेयर में वेरियस लेयर्स हम लोग को देखने को मिलती है, mesosphere, stratosphere, right, exosphere, ionosphere, right. तो ये सब चीज़ें आपने बचपन में सिक्स क्लास सेवन्थ क्लास की एनसीईआरटी में पढ़ी होगी। तो बताओ उसको, आप बताओ जो नीचे से ऊपर जाने वाली जितनी भी लेयर्स हैं उसको एक आप उसमें लिख कर बताओ, राइट, एक यानी कि ऑर्डर में लिख कर बताओ, और कितने किलोमीटर पे कौन सी लेयर होती है वो वाली चीज़ भी, वो वाली इंफॉर्मेशन भी नीचे कमेंट बॉक्स में लिख कर बताओ। तो देखो ये किससे रिलेटेड है, तो ये ऑरोरा बोरेलिस से रिलेटेड है। ये वाला जो फिनोमेना हम लोग को नॉर्थ में देखने को मिलता है ऑरोरा बोरेलिस, अभी थोड़ी देर पहले ही मैं आप लोग को बता रहा था, तो उससे रिलेटेड ये पूरा फिनोमेना है जिसमें इलेक्ट्रॉन प्रेसिपिटेशन हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। तो ये सब चीजें हैं। और फिर मतलब बहुत विशाल हम लोग को साइक्लोनिक शेप्ड ऑरोरास जो है वो प्रोड्यूस होने लगता है। तो ये वाली चीज यहाँ पर बताई जा रही है, राइट। और ये किससे बनते हैं, तो ये प्लाज्मा से बनते हैं, जिसमें एक्सट्रीमली हॉट आयोनाइज्ड गैस होती है जो कि एक्सट्रीमली हाई स्पीड पर रोटेट करती है, तो इसकी स्पीड भी काफी हाई होती है, राइट। और स्पेस हुरिकेन्स जो होते हैं ये बेसिकली प्लाज्मा जब सन की सोलार विंड से जब निकलता है तो उस समय होते हैं, ठीक है, उस समय ये बनते हैं। ये चार्ज पार्टिकल के क्लाउड्स होते हैं बहुत बड़े बड़े जो स्पेस में ट्रैवल कर रहे होते हैं, राइट। और ये बेसिकली मैग्नेटिक स्टॉर्म्स वगैरह को जो है वो फ्यूल करते हैं जब ये मैग्नेटिक फील्ड के साथ इंटरैक्ट करते हैं। तो जैसे ये धरती की मैग्नेटिक फील्ड के साथ इंटरैक्ट इंटरैक्ट करना इनका शुरू हो जाता है, इंटरैक्शन जब शुरू हो जाता है, राइट, जब ये आके इंटरैक्ट करते हैं तो फिर हमें देखने को मिलता है कि वेरियस केमिकल रिएक्शन वगैरह होता है और उसके कारण से ये लाइटिंग वगैरह भी, लाइटिंग इफेक्ट भी हम लोग को देखने को मिलता है, जैसे कि ऑरोरास बोरेलिस और ऑस्ट्रेलिस में हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। तो इसके इंपैक्ट की अगर हम लोग बात करेंगे तो इसके इंपैक्ट के तौर पर यही चीज़ जो है वो पता लगी कि साइंटिस्ट रिसर्चर को कि इस प्रकार के जो स्टॉर्म्स वगैरह होती हैं, इस प्रकार की स्ट्रॉन्ग विंड्स वगैरह जो हम लोग को देखने को मिलती है, जो तूफान हम लोग को देखने को मिलते हैं, तो ये सैटेलाइट्स वगैरह को जो है वो नुकसान पहुंचा सकते हैं, इवन रेडियो सिग्नल को या कम्युनिकेशन को भी हार्म कर सकते हैं। तो इसी पर ही अभी रिसर्च चल रही है, तो इसके बारे में आप लोग को एक आइडिया, एक अच्छी जानकारी जो है वो इससे रिलेटेड होनी चाहिए। अब देखो मैंने आप लोग को हुरिकेन्स का टॉपिक ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है, इस पर एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है। तो आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना, 6 December 2020 को ये वीडियो बनाया हुआ था, आपको सिर्फ लिखना है साइक्लोन्स ठीक है। आप कहाँ पर लिखना है, यूट्यूब के सर्च कॉलम पे आपको साइक्लोन्स लिखना है और उसके आगे आप लिख दो current affairs by Kamlaksh Jha, अपने चैनल का नाम लिख दो उसके आगे, ठीक है। तो जो भी सर्च लिस्ट में आपका वीडियो आएगा वो यही वाला हुरिकेन वाला वीडियो आ जाएगा। तो हुरिकेन के हर एक कॉन्सेप्ट मैंने काफी डिटेल में एक्सप्लेन किए हुए हैं कि हुरिकेन कैसे बनता है, यानी ये साइक्लोन कैसे बनते हैं, इनके क्या फीचर होते हैं, इनके क्या नाम होते हैं, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज फिनोमेना के बारे में पूरा मैंने डिटेल में जो है वो एक्सप्लेन किया हुआ है कि किस प्रकार से ये फिनोमेना जो, जो है वो साइक्लोन्स का हम लोग को देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये आप एक बार कवर कर लेना। उसके बाद आप क्या क्या कवर करना तो वो मैं आपको बता देता हूँ। ये ओपन हो रही है वाली फाइल, तो ये भी आप देख लो, कुछ एड वेड आ गया किसी का। देखो आपको ऑरोरा लिखना है, ठीक है, A U R O R A, aurora या ऑरोरा बोरेलिस या ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस आप लिखना है, राइट। तो और उस ये तेरह December 2020 को ये टॉपिक कवर कराया हुआ था और उसके आगे current affairs by Kamlaksh Jha डाल देना। तो पूरा डिटेल में मैंने ये टॉपिक एक्सप्लेन किया हुआ है आप लोगों के लिए, राइट, कि किस प्रकार से ये लाइटिंग जो है वो आसमान में हम लोग को देखने को मिलती है। तो ये बेसिक बेसिक से कॉन्सेप्ट है जो एनसीईआरटी में आराम से आपको मिल जाएंगे, बट इस पर मैंने अच्छे से डिटेल में आपको एक्सप्लेन किया हुआ है। तो ये सब चीज़ें जरूर देखो, तो उससे क्या रहेगा कि आपका स्टैटिक पोर्शन भी काफ़ी अच्छा हो जाएगा, ठीक है। स्टैटिक पोर्शन के लिए अलग से तैयारी करने की आवश्यकता नहीं होगी। आपको गाइस बता दें कि Current Affairs में जो चीज़ आती है ना, जो news वगैरह आती है, उसी से रिलेटेड जनरल स्टडीज के क्वेश्चंस भी बनते हैं। तो ये सब चीज़ें जरूर कवर किया करो। अगर नाम मिले लिंक वगैरह, कोई भी परेशानी आ रही है लिंक को ढूंढने में या टॉपिक को ढूंढने में, जो मैंने ऑलरेडी कवर करा चुके हैं। कल परसों मुझे एक स्टूडेंट लिख रहे थे कि सर जो है वो आजकल बताते कम है, यानी कि news वगैरह कम बताते हैं, रेफरेंस ज़्यादा देते हैं। अरे रेफरेंस तो मैं अपना ही दे रहा हूँ ना कि मैंने ही वो टॉपिक पढ़ाया हुआ है, और वैसी ऐसा तो है नहीं कि मैं news को कवर नहीं करा रहा, news तो कवर हो रही है। अभी देखो ये वाला जो टॉपिक था स्पेस हुरिकेन का, तो स्पेस हुरिकेन का एक नया कॉन्सेप्ट मैंने आपका क्लियर कर दिया, राइट। तो ये एक कॉन्सेप्ट आपका स्पेस हुरिकेन क्या होता है वो क्लियर हो गया। इसके अलावा अब आपको हुरिकेन कवर करना है टॉपिक, तो मैंने बता दिया कि इस जगह पे मैंने पढ़ा है, मैंने ही पढ़ा है, किसी और का तो बता नहीं रहा हूँ, क्योंकि मुझे अपनी पढ़ाई जो मैं पढ़ाता हूँ उस पर मुझे विश्वास है कि मैं हर एक चीज़, हर एक एरिया जो है उसका कवर करके आपको एक्सप्लेन करता हूँ, समझाता हूँ। तो इसलिए वो टॉपिक मैंने कवर करा हुआ, मैंने बता दिया कि ये वाला टॉपिक आप यहाँ से देख लो, मेरा ही टॉपिक है, मैंने ही कवर करा है। अब आप बोलोगे कि उस चीज़ को दोबारा से फिर से कवर करो तो कितना टाइम जो है वो इसमें वेस्ट होगा। उसी टाइम को यूटिलाइज करके मैं आप लोगों के लिए और भी कॉन्टेंट जो है वो अच्छा सा लेकर आऊंगा, काम करूंगा, तो उसको क्यों नहीं समझते हो, राइट। जो चीज़ ऑलरेडी स्टैटिक पोर्शन की है वो तो बदलेगी नहीं, और कवर मैंने ही कराई हुई है, तो वो पूरे कॉम्प्रिहेंसिव चीज़ है, तो उस पर वो मत किया करो। अब जब मैं अगर रेफरेंस आपको दे रहा हूं किसी चीज़ का, तो वो आप ही के भलाई के लिए दे रहा हूं ना कि वहां से आप कवर कर लो, उस पर पूरी जानकारी आपको अच्छे से मिल जाएगी इन डेप्थ में, राइट। वो इसलिए बोलता हूं क्योंकि आपकी तैयारी अच्छी हो, बिना किसी चीज़ में आप भटको और अच्छी तैयारी करो, बट लोग मानते नहीं है। बट कोई बात नहीं, मेरे भी वो रेगुलर फॉलोअर ही हैं जिन्होंने वो चीज़ लिखी थी, बट ऐसा नहीं है। देखो यहाँ पर मैं आपको पूरी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराता हूँ, हर एक चीज़ डिटेल में, वो भी, और हर एक एरिया 360 डिग्री में पूरी चीज़ हर उस कवर होती है एक टॉपिक की, राइट। और वही चीज़ कवर होती है जो कि आपसे Examination में पूछी जाएगी, और फिर बाकी आपकी मर्जी है यार, क्योंकि यहाँ पर मैं मैं बदनाम इसीलिए हूँ क्योंकि मैं टू द पॉइंट ही चीज़ें बताता हूँ स्टूडेंट को कि यार ये चीज़ करो, और मेहनत करने के लिए बोलता हूँ। वो वो वाली बात फालतू की बात नहीं करता कि ये दो मिनट का चार मिनट का वीडियो देख लो या ये पन्ने पलट लो हो जाएगा, क्योंकि उससे मुझे पता है कि नहीं होगा, क्योंकि Civil Services का एग्जाम है यार, ऐसा वैसा थोड़ा एग्जाम है।
और लोग फिर वो उसी क्राउड में जाते हैं कि जहाँ पर थोड़ी थोड़ी सी चीज़ में जो है वो पूरा सब कुछ हो जाए, राइट। और आधी अधूरी इन्फॉर्मेशन आप जानते हैं वैसे भी किसी काम की होती है नहीं, और पढ़ना उतना ही होता है जितना रिक्वायर्ड होता है, बट लोग मानते नहीं, तो क्या करेंगे आप। चलो एनीवेज, और बाकी मुझे पता है कि मुझे वैसे भी ज़्यादा लोगों से कोई लेना देना नहीं है, मुझे कुछ चंद लोगों से लेना देना है क्योंकि सिलेक्शन भी चंद लोगों का ही होता है, राइट। चलो आगे की बात करते हैं। पद यात्रा जो है वो हम लोग को देखने को मिल रही है, डांडी मार्च की स्मृति में पद यात्रा हम लोग को देखने को मिल रही है, तो काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है हिस्ट्री का, बहुत ध्यान से सुनिएगा। तो भारत की आजादी के 75 साल पूरे होने पर आजादी का अमृत महोत्सव, नाम याद रखना, आजादी का अमृत महोत्सव, ये लॉन्च किया गया है, सरकार द्वारा शुरू की गई ये एक पहल हम लोग को देखने को मिल रही है। और इसकी शुरुआत करते हुए हमारे जो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैं, इनके द्वारा महात्मा गांधी जी के नेतृत्व में किए गए ऐतिहासिक डांडी मार्च, जिसे सॉल्ट मार्च के नाम से भी जाना जाता है, उसकी स्मृति में उसकी याद को पुनर्जीवित करने वाली पदयात्रा को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। तो एक पदयात्रा हम लोग को देखने को मिल रही है जो कि सॉल्ट मार्च की मेमोरी पर अभी कंडक्ट की गई है और हमारे देश के 75 इयर्स पूरे होने के अवसर पर यह चीज कंडक्ट की गई है, लॉन्च की गई है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आजादी का अमृत महोत्सव, तो ये चीज आप लोग को थोड़ा सा ध्यान में रखना है, राइट। और ये यात्रा अहमदाबाद में साबरमती आश्रम से शुरू होकर 386 किलोमीटर दूर नवसारी जिले के दांडी नामक स्थान तक जाएगी। तो साबरमती से दांडी तक ये यात्रा हम लोग को देखने को मिल रही है। इसे 25 दिनों में तय किया जाएगा। तो 25 डेज की ये पद यात्रा है। डेज भी याद रखना कितने दिनों की पद यात्रा है। और ये पद यात्रा भारत में अंग्रेजों द्वारा लगाए गए नमक कर के खिलाफ ऐतिहासिक मार्च की 91st वर्षगांठ के अवसर पर की जा रही है। तो 91 इयर्स कंप्लीट हुए हैं जब अंग्रेजों ने टैक्स जो है वो इम्पोज किया था सॉल्ट के ऊपर, नमक के ऊपर टैक्स लगाया था, और उसी लड़ाई में हमारे honourable father of nation Mahatma Gandhi ji ने लड़ाई लड़ी थी, ये पदयात्रा करी थी, राइट। तो ये चीज है, तो ये चीज आप लोग को थोड़ी सी ध्यान में रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। और आजादी की सेवेंटी फिफ्थ वर्षगांठ समारोह कार्यक्रम आगे बढ़ने के लिए मार्गदर्शन बल के रूप में तथा स्वप्नों और कर्तव्यों को प्रेरणा के रूप में जारी रखने हेतु 15 अगस्त 2023 तक 5 विषय वस्तुएं यानी कि थीम्स के तहत जारी रहेगा। तो 5 थीम्स के तहत 2023 तक ये पूरी चीज जो है वो कंटिन्यू रहेगी इस प्रकार की, राइट। और ये 5 थीम्स कौन सी कौन सी है? स्वतंत्रता संग्राम, फ्रीडम स्ट्रगल, 75 साल होने पर विचार, आइडियाज एट 75, 75 साल होने पर उपलब्धियां, अचीवमेंट एट 75, 75 साल होने पर कार्रवाई, एक्शन एट 75, 75 साल होने पर मतलब Sankalp resolves at 75। तो ये चीज आप लोग को थोड़ी सी ध्यान में रखनी है कि ये थीम्स के बारे में आप लोग को एक आइडिया होना चाहिए कि इस प्रकार की थीम जो है वो 2023 तक कंटिन्यू रहेंगी। अब हम लोग थोड़ी सी बात करते हैं सॉल्ट सत्याग्रह के बारे में। तो 12 मार्च 1930 का दिन था, महात्मा गांधी जी ने अंग्रेजों द्वारा नमक पर लगाए गए कर, कर यानी कि टैक्स, अंग्रेजों ने जो नमक पर टैक्स लगाए थे उसके विरोध में, उसके विरोध में गुजरात के अहमदाबाद में साबरमती आश्रम से गुजरात के समुद्रीय तट क्षेत्र में स्थित डांडी नामक गांव तक ऐतिहासिक डांडी मार्च या सॉल्ट मार्च की शुरुआत करी थी। तो इसके बारे में आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो, आपको पता है साबरमती से लेकर डांडी तक गांधी जी की पदयात्रा हम लोग को देखने को मिली थी, राइट। सॉल्ट मार्च या डांडी मार्च हम लोग को देखने को मिला था। फिर सॉल्ट मार्च डेट याद रखना जरूरी है। मैं अक्सर UPSC की तैयारी करने वाले स्टूडेंट से बोलता हूं, वैसे तो पीएससी की आप तैयारी कर रहे हो स्टेट civil services की, तो आपके लिए डेट्स वगैरह तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो ही जाता है, बट UPSC के जो स्टूडेंट होते हैं उनको मैं बोलता हूं डेट वगैरह में ध्यान मत दो, बट कुछ कुछ ऐसी डेट्स होती हैं जो आपको याद रखना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। उनमें से एक डेट है ये वाली, 12 मार्च 1930 को शुरू हुई थी डांडी मार्च या सॉल्ट मार्च, और 6 अप्रैल 1930 को समाप्त हुई थी। कितने दिन की मार्च थी? 24 दिन की थी। और अभी जो हम लोग को देखने को मिल रहा है, ये जो इनिशिएटिव जो शुरू किया है आजादी का अमृत महोत्सव, तो ये कितने दिन का है? 25 दिन तक का। तो ये चीज याद रखना, ये अभी जो इनिशिएटिव है 25 डेज का है, सॉल्ट मार्च 24 डेज की थी। अगर कुछ ऐसा स्टेटमेंट आ जाए कि जितने दिन की सॉल्ट मार्च थी ओरिजिनल सॉल्ट मार्च, उतने दिन की ये पदयात्रा की जा रही, नहीं, पदयात्रा 25 की है, सॉल्ट मार्च 24 की थी, ठीक है। तो ये चीज आप लोग को बस थोड़ा सा ध्यान में रखनी है, तो इस पर कंफ्यूजन क्रिएट हो सकता है, राइट। और प्रकृति में पूर्णतः अहिंसक, अहिंसक थी, यानी कि नॉन वायलेंट थी ये सॉल्ट मार्च। नेचर में किसी भी प्रकार का वायलेंस नहीं हुआ था, सिर्फ पदयात्रा हो रही थी और कुछ नहीं, राइट। और ऐतिहासिक रूप से काफी महत्वपूर्ण है, हिस्टोरिकली काफी इंपॉर्टेंट है सॉल्ट मार्च, आप सभी लोग जानते हैं, क्योंकि इसके साथ व्यापक स्तर पर सविनय अवज्ञा आंदोलन यानी कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, यानी कि बहुत सिग्निफिकेंट इसलिए जानी जाती है क्योंकि civil mass civil disobedience movement की शुरुआत यहीं से हुई थी। तो याद रखना, मास सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की शुरुआत जो है वो कहां से हुई थी? तो डांडी मार्च के बाद मास सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की शुरुआत हो गई थी। और डांडी में समुद्र तट पर पहुंचकर महात्मा गांधी जी ने गैर कानूनी तरीके से नमक बनाकर कानून तोड़ा था। तो सिर्फ नमक बनाने के आरोप में गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया गया था। तो इसके बारे में आप लोग ऑलरेडी जानते ही हैं। अब why Gandhi ji choose salt satyagraha to start the civil disobedience movement? तो गांधी जी ने सॉल्ट सत्याग्रह को क्यों चुना सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को स्टार्ट करने के लिए? तो आप जानते हैं कि हर एक घर में नमक पाया जाता है, नमक हर एक व्यक्ति कंज्यूम करते हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है नमक, राइट, खाने के लिए, राइट। बट नमक बनाने से लोगों को रोक दिया गया था कि कोई भी इंडिविजुअल नमक नहीं बना सकता है, इवन डोमेस्टिक पर्पस के लिए भी, कि डोमेस्टिक पर्पस के उपयोग के लिए कोई इंसान खुद से नमक नहीं बना सकता है। लोगों को मजबूर किया जा रहा था कि लोग मार्केट से नमक को हाई प्राइस में खरीदें। वहां पे ब्रिटिश सरकार की मोनोपोली थी नमक के ऊपर, राइट। ये चीज हमें देखने को मिल रही थी। और इसी चीज को टारगेट बनाते हुए, क्योंकि देखो गांधी जी को सबको इकट्ठा करना था, सबको एक प्लेटफॉर्म पर एक साथ लेकर आना था, क्योंकि इंडिया के अंदर हम लोग को डाइवर्सिफाइड पॉपुलेशन देखने को मिलती है, जाति के आधार पर लोग बटे हुए हैं, धर्म के आधार पर लोग बटे हुए हैं, न जाने कितनी सारी तरीके के डिवीजन हमारी कंट्री में हम लोग को देखने को मिलते हैं, लैंग्वेज के आधार पर बटे हुए हैं, राइट। तो गांधी जी ने यह सोचा कि कोई एक ऐसी चीज जिससे लोगों को एक साथ लाया जा सकता है, तो उन्होंने नमक, नमक का सहारा लिया, क्योंकि नमक सभी कंज्यूम करता है, किसी का रंग कैसा है, किसी की जाति कैसी है, किसी का धर्म कैसा है, वो फर्क नहीं पड़ता, सभी लोग नमक कंज्यूम करते हैं, नॉन वेजिटेरियंस भी वेजिटेरियंस भी, राइट। समझ पा रहे हो बातों को? ये वाली बात थी। और गांधी जी को सबको एक प्लेटफॉर्म पर लेकर आना था और सबको ये बताने की कोशिश करनी थी कि आपको ब्रिट-, आपकी लड़ाई ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट है, कि ब्रिटिशर्स आपको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। तो ये उन्होंने एक जरिया जो है वो चुना कि लोगों को मोबिलाइज करने का, राइट, कि ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट एक साथ लड़ाई लड़ने का, कि सभी लोग ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट एक साथ इकट्ठा होकर लड़ाई लड़े। तो इस तरीके से उन्होंने पहली चीज जो है वो सॉल्ट को इसलिए चुना था, राइट। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। और सॉल्ट एक सिंबल के तौर पर हमें देखने को मिला था सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को स्टार्ट करने के लिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का सिंबल क्या था, तो नमक, सॉल्ट था सिंबल, आपको ध्यान में रखना है। क्लियर है आपको बातें पूरी? Salt was deemed as something on which each Indian had basic right. Salt एक ऐसी चीज है, नमक एक, एक ऐसी चीज है जिसका हर एक प्रत्येक भारतीय का मूल अधिकार था, राइट। तो ये चीज जो है वो हम लोग को देखने को मिल रही है। तो ये है गाइस पूरा ओवरऑल टॉपिक जिसकी आपको एक अच्छी जानकारी होनी चाहिए। तो हिस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू से जनरल स्टडीज का एक टॉपिक भी अपन ने कवर कर लिया और ये भी देख लिया। ये याद रखना, आजादी का अमृत या अमृत महोत्सव हम, हम लोग को देखने को मिल रहा है, ठीक है। और ये 25 दिन की मार्च है और सॉल्ट सत्याग्रह, डांडी सत्याग्रह, डांडी मार्च जो थी वो 24 दिन की थी गांधी जी की, ठीक है। तो पेपर वन से रिलेटेड इतने ही टॉपिक्स थे। अब हम लोग पेपर टू के टॉपिक्स की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। सो गाइस, आपने ये चीज कई बार सुनी होगी कि जेल में बेगुनहगार जो होते हैं वो सजा काट रहे हैं और जो गुनहगार होते हैं वो जेल के बाहर मस्त घूम रहे होते हैं, ऐश कर रहे होते हैं। जिसने क्राइम नहीं किया होता वो जेल के अंदर होता है, सजा काट रहा होता है। जो एक्चुअल में जो क्रिमिनल होता है वो बाहर ऐश कर रहा होता है, घूम रहा होता है। सुना है कि नहीं सुना? सुना ही होगा डेफिनेटली। तो इसी पर ही एक टॉपिक ये वाला हम लोग को देखने को मिल रहा है। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन फाइल की गई है जिसमें बताया जा रहा है कि सरकार को, यानी कि हाईलाइट किया गया है कि ये इस चीज की बहुत ज्यादा जरूरत है कि सरकार को रूल्स रेगुलेशन फ्रेमवर्क गाइडलाइन जो है वो लानी चाहिए, राइट, कि ऐसे विक्टिम्स को कंपनसेट करने के लिए जिनको गलत तरीके से प्रोसिक्यूट किया हुआ है, बिना किसी गुनाह किए उन्हें अरेस्ट कर लिया, यानी कि कोई गुनहगार नहीं भी है, उसने गुनाह नहीं किया है, क्राइम नहीं किया है, बावजूद उसके पुलिस और अथॉरिटीज ने उसको अरेस्ट कर लिया है। तो ऐसे जो विक्टिम्स होते हैं, ऐसे जो व्यक्ति होते हैं, लोग होते हैं, तो उनको कंपनसेशन मिलना चाहिए। और जो पुलिस अथॉरिटीज वगैरह इस प्रकार की जो होती हैं, जो बेगुनहगारों को सजा दे देती हैं, उनको जेल में डाल देती हैं, और जो गुनहगार होता है उसको छूट दे देती हैं। और इसमें करप्शन के भी कई बार ऐसे केसेस हमें देखने को मिलते हैं, नजर आते हैं। जैसे कि वो जॉली एलएलबी पिक्चर आपने देखी होगी, पता होगा आपको जॉली एलएलबी पिक्चर में, और ऐसी तमाम काफ़ी सारी पिक्चर है जिसमें इवन जैसे कि वो नील नितिन मुकेश की भी एक पिक्चर है, राइट, जिसमें जेल, मैं अगर गलत नहीं हूँ तो पिक्चर का नाम ही जेल है, राइट, तो उसमें भी इसी प्रकार की चीज़ दिखाई हुई है। और आप लोग जानते ही हैं कि काफ़ी बार ऐसा होता है कि जो गुनहगार जो होता है वो बाहर घूम रहा होता है, और जो बेगुनाह गुनहगार जो होता है, जिसने गुनाह नहीं किया होता, क्राइम नहीं किया होता, वो जेल की सज़ा काट रहा होता है, राइट। तो ऐसे जो पुलिस अथॉरिटीज़ वगैरह जो होती है, वो जो जानबूझकर इस प्रकार की एक्ट करती हैं, तो उनके ऊपर भी कार्रवाई करने की सख्त आवश्यकता है, राइट। तो इस प्रकार के रूल्स रेगुलेशन फ्रेमवर्क लाए जाए। और इसकी आवश्यकता क्यों है इस प्रकार के रूल्स रेगुलेशन फ्रेमवर्क लाने की? तो बताया जा रहा है कि हमारी कंट्री के अंदर अराउंड 1.5 बिलियन पॉपुलेशन है, बट हमारे पास कोई भी इफेक्टिव स्टैट्यूटरी या लीगल मैकेनिज्म नहीं है रॉन्गफुल प्रोसिक्यूशन के लिए। यानी कि इस प्रकार की जब एक्टिविटीज होती हैं कि किसी बेगुनहगार को अरेस्ट करके बंद कर दिया जाता है, तो इसमें हमारे पास कोई भी इस चीज़ के लिए कोई भी कानून नहीं है। इतनी ज़्यादा हमारी देश की जनता है, पॉपुलेशन है, बट हमारे पास कोई ऐसा कानून नहीं है जो कि रॉन्गफुल प्रोसिक्यूशन के ऊपर रोक लगाया जा सके या फिर उसको रेगुलेट किया जा सके रॉन्गफुल प्रोसिक्यूशन को, राइट। और पुलिस या प्रोसिक्यूटोरियल मिसकंडक्ट के कारण, यानी कि कई बार ऐसा भी होता है कि कोर्ट वगैरह में कई बार जो प्रॉपर तरीके से प्रोसेस नहीं होती, कार्रवाई नहीं होती, उस कारण भी कई बार बेगुनहगार लोग जो होते हैं उनको जेल हो जाती है, राइट। तो इसके कारण से हम देखते हैं कि काफ़ी सारे ऐसे केसेस सामने आ रहे हैं जिसमें जो गुनहगार नहीं है वो जेल की सजा काट रहा है, राइट। और ये बताया जा रहा है कि ये सिर्फ हमारे सोशल फैब्रिक्स को डिस्ट्रॉय नहीं कर रहे हैं हमारी कंट्री के, हमारे नेशन के, बल्कि जुडिशरी के ऊपर ओवरबर्डन इसके कारण हो रहा है, बहुत ज़्यादा बर्डन जुडिशरी के ऊपर हो रहा है। 40 मिलियन से ज़्यादा केसेस, 4 करोड़ से ज़्यादा केसेस हमारे पास पेंडिंग हम लोग को देखने को मिल रहा है, राइट। तो ये सब वजहें हैं कि जो बेगुनहगार जो है वो ट्रायल्स उनका हम लोग को देखने को मिल रहा है, चल रहा है, राइट। पेंडिंग केसेस हम लोग को देखने को मिल रही है, इसलिए भी है क्योंकि कई बार बेगुनहगार को सजा मिल जाती है, फिर वो उनका केस जो है वो लंबे समय तक चलता रहता है। तो सरकार को इंप्लीमेंट करना चाहिए और जो रिकमेंडेशन को, जो कि टू सेवेंटी सेवेंथ रिपोर्ट हम लोग को मिसकैरेज ऑफ जस्टिस की देखने को मिली थी 2018 में, लॉ कमीशन ऑफ इंडिया की ये रिपोर्ट थी, रिपोर्ट थी टू सेवेंटी सेवेंथ। तो उस रिपोर्ट पर बेस्ड जो रिकमेंडेशन थे उसको इंप्लीमेंट करना चाहिए सरकार को। कमीशन ने प्रिपेयर करी थी रिपोर्ट दिल्ली हाई कोर्ट के ऑर्डर के आधार पर, जो बबलू चौहान केस हमें नवंबर 2017 में देखने को मिला था, जिसमें कहा गया था कि comprehensive examination of issue of relief and rehabilitation of, rehabilitation to victims of wrongful prosecution and इनकार्सीरेशन। तो जो भी ऐसे व्यक्ति होते हैं जिनको गलत तरीके से अरेस्ट कर लिया जाता है, राइट, यानी कि वो गुनहगार नहीं होते और उनको ज-, सजा दे दी जाती है, तो ऐसे जो विक्टिम्स हैं उनको कंपनसेशन दो, उनको रिहेबिलिटेशन दो, रिलीफ उनको प्रोवाइड कराओ। ऐसे जब मामले आते हैं तो वो मतलब प्रॉपर तरीके से जांच करने के बाद उनको रिलीफ मिलनी चाहिए, राइट, कंपनसेशन मिलना चाहिए। तो ये चीज यहाँ पर ऑलरेडी जो है वो 2017 में ही हमने देखा था कि ये जो केस सामने आया था तो उसके आधार पर 277 रिपोर्ट में यही कुछ रिकमेंडेशन जो है वो दिया था लॉ कमीशन ऑफ इंडिया ने। तो सरकार को उनके रिकमेंडेशन को अपनाने की आवश्यकता है आज की डेट में। और आपको बता देगा कि हमारी कंट्री के अंदर अंडर ट्रायल जो है वो हमारी इंडिया की प्रिजन पॉपुलेशन का 70% है, मतलब कि 10 में से हर 10 में से 7 लोग आप कह सकते हो अंडर ट्रायल है। अब अंडर ट्रायल क्या होता है तो उसको पहले भी मैं आपको समझा चुका हूं। जैसे कि वो व्यक्ति जिसको अभी तक सजा नहीं हुई है, यानी कि वो दोषी सिद्ध नहीं हुआ है, बट फिर भी वो जेल काट रहा है, राइट। क्यों वो जेल के अंदर बंद है? क्योंकि उसने जो मतलब, अ, जिस भी गुनाह के तौर पर वो बंद हुआ है, उसको बंद जिस चीज के लिए किया गया है, जो आरोप उसके ऊपर लगे हुए हैं, उस आरोप में वो गंभीर आरोप है, उस आरोप में बेल नहीं मिलती है, तो इस कारण से वो जेल में है। और जेल से सजा, सजा तो काट नहीं रहा है सामने वाला व्यक्ति, वो एक्चुअली होता ये है, आपको भी पता होगा इसकी का, काफी सारे ऐसे गंभीर आरोप होते हैं जिसमें सामने वाले को बेल नहीं दी जाती, राइट। तो वो जेल में रहकर ट्रायल्स कर रहे होते हैं, यानी कि उनका केस जो है वो अभी तक बंद नहीं हुआ है, उनका केस अभी भी कोर्ट में चल रहा है, जज ने अभी भी उनके केस पर फाइनल वर्डिक्ट नहीं दिया है, फाइनल जजमेंट नहीं दिया है, सामने वाले व्यक्ति का केस चल ही रहा है और वो व्यक्ति जेल में रहकर केस लड़ रहा है। वो समय समय पर उसको जब उसकी सुनवाई होती है कोर्ट में तब उसको ले जाया जाता है कोर्ट, राइट। कोर्ट ले जाकर वो मतलब वो जो भी सुनवाई जो भी होती है, यानी कि कोर्ट की जो प्रोसीडिंग जो भी होती है तो उसमें वो इन्वॉल्व रहता है, कोर्ट जाता है, फिर वापस जेल आता है, फिर कोर्ट जाता है, फिर जेल आता है, राइट। और केस लंबे लंबे चल रहे होते हैं, तो इसलिए काफी सारे लोग जो है वो अभी तक जिस केस का जजमेंट नहीं हुआ है, जिस केस जो केस बंद नहीं हुआ है, राइट, सामने वाला व्यक्ति दोषी सिद्ध नहीं हुआ है, तो ऐसे अंडर ट्रायल्स व्यक्ति जो है वो हमारे इंडिया की प्रिजन पॉपुलेशन का नियरली 70% है। जेल में हर 10 में से 7 लोग अंडर ट्रायल्स हैं जिनका, जिनकी कार्रवाई जो है वो अभी तक चली रही है, समाप्त नहीं हुई, यानी कि सामने वाला व्यक्ति, क्योंकि ऐसा कहा जाता है ना कि जब तक जज जो है, जब तक किसी व्यक्ति को जो दोषी सिद्ध ना करें, यानी कि किसी केस का जब तक जजमेंट नहीं आता तब तक ये फैसला नहीं होता कि सामने वाला इनोसेंट कौन है, विक्टिम कौन है, या फिर क्रिमिनल या दोषी वगैरह कौन है, राइट। समझ रहे हो बातों को? तो ये वाली बात है। तो ऐसे भारी केसेस हमारे कंट्री के अंदर हैं और स्टेट्स जैसे कि उत्तर प्रदेश, कर्नाटका, मध्य प्रदेश और दिल्ली, यहाँ पर कोविड नाइन्टीन के केसेस भी जेलों में रिकॉर्ड किए गए हैं। और काफी सारे अंडर ट्रायल्स ऐसे भी हैं जो बुजुर्ग लोग हैं और या फिर जो बीमार व्यक्ति हैं, बीमार लोग हैं, उनको बेल नहीं मिल पा रही है क्योंकि उन्होंने आरोप ही इतना गंभीर किया है जिसके कारण से उनको बेल नहीं मिल पा रही है और वो बैठे हुए हैं प्रिजन के अंदर। तो ये वाली चीज भी, और ओवर क्राउड हमारी जेल भी होती है तो उसकी ये भी वाली भी एक वजह है। तो इसलिए ऐसे मामलों के ऊपर कुछ गाइडलाइंस लानी चाहिए कि अगर पुलिस किसी व्यक्ति को, किसी जिसने गुनाह भी नहीं किया उसको अगर अरेस्ट करके लेकर आ रही है तो पुलिस के ऊपर भी अकाउंटेबिलिटी, रिस्पॉन्सिबिलिटी ये डालनी चाहिए, या फिर कुछ इस प्रकार की चीजें लानी चाहिए कि पुलिस भी अगर किसी को अरेस्ट कर रही है तो वो किस आधार पर अरेस्ट कर रही है, वो पुख्ता आधार जो है वो सामने रखने चाहिए, या फिर नहीं तो फिर ऐसा भी क्लॉज होना चाहिए कि वो पुलिस के ऊपर फिर पेनाल्टी जो है वो चार्ज की जाए अगर पुलिस जो है वो बिना किसी मतलब यानी कि ऐसी उठाकर अपनी पावर को दिखाकर सामने वाले व्यक्ति को अगर जेल में बंद कर रही है, किसी के ऊपर कोई फलाना सेक्शन या केस वगैरह ठोक रही है, तो वो भी सोचे कि कल को अगर ये सिद्ध हो जाता है कि पुलिस ने बिना किसी प्रॉपर सबूत के, बिना किसी एविडेंस के प्रॉपर सामने वाले व्यक्ति को अरेस्ट कर लिया, तो पुलिस के खिलाफ भी कार्रवाई, जिसने उसको अरेस्ट किया है, जो अथॉरिटी जो अरेस्ट कर रही है, तो उसके खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है, उसको भी पेनल्टी फिर देनी पड़ सकती है, राइट। तो ये इस प्रकार की थोड़ी सी चीज लाई जाए तो उससे क्या रहेगा कि एटलीस्ट पुलिस किसी को अरेस्ट करे तो पहले पूरे प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करने के बाद, प्रॉपर सबूत वगैरह इकट्ठे करने के बाद करे, उस सबूत के आधार पर सामने वाले व्यक्ति को अरेस्ट करे, राइट। तो ये वाली बात है। अब बात करेंगे एनुअल डेमोक्रेसी रिपोर्ट के बारे में, वार्षिक लोकतंत्र रिपोर्ट के बारे में। इस पर हम लोग बात करने वाले हैं। पांचवी एनुअल डेमोक्रेसी रिपोर्ट हमें देखने को मिल रही है। इस रिपोर्ट का टाइटल है ऑटोक्रेटाइजेशन गोज वायरल। ऑटोक्रेटाइजेशन क्या होता है गाइस? तो आसान भाषा में एक व्यक्ति पूरी सरकार चला रहा है, यानी कि एक व्यक्ति पूरा पूरी कंट्री को रूल कर रहा है। जैसे कि होता है ना डिक्टेटरशिप, तो उसी प्रकार का होता है ऑटोक्रेटाइजेशन। वो एक ही चीज हम लोग को देखने को मिलती है, या फिर ऑटोक्रेटाइजेशन को डी डेमोक्रेसी भी कहा जाता है, राइट। कि मतलब एक कंट्री के अंदर डेमोक्रेसी सिर्फ नाम मात्र की है, बट वहां पर जो है वो डिक्टेटरशिप चल रही है, एक व्यक्ति रूल कर रहा है, तो ये इसका मतलब होता है। तो ऑटोक्रेटाइजेशन गोज वायरल, तो ये इसका टाइटल हम लोग को देखने को मिल रहा है पांचवी एनुअल डेमोक्रेसी रिपोर्ट का, जो कि स्वीडन का एक ऑर्गेनाइजेशन है V Dem Institute, Varieties of Democracy Institute, इसके द्वारा ये रिलीज किया गया है। रिपोर्ट के अंदर पूरे दुनिया भर में जो डेमोक्रेसीज हैं उन, उनकी एक रिपोर्ट जो है वो तैयार करी है, राइट। बताया है कि हर एक डेमोक्रेसी का स्टेटस जो है वो किस प्रकार का, यानी कि अलग अलग कंट्री जहां पर डेमोक्रेसी है उस, उस डेमोक्रेसी का क्या स्टेटस है, तो पिछले दस सालों में क्या स्टेटस हुआ है, क्या चेंजेस उस कंट्री की डेमोक्रेसी में देखने को मिले, तो उस पर एक डिटेल रिपोर्ट जो है वो तैयार करी है इस इंस्टीट्यूशन ने, वी डेम इंस्टीट्यूशन ने, राइट। तो रिपोर्ट की हाईलाइट जानते हैं इंडिया के रिगार्डिंग, यानी कि इंडिया की बात करें हम लोग तो भारत के संदर्भ में, तो इंडिया की जो पोजीशन है वो डाउनग्रेड हुई है, डिग्रेड हुई है, नीचे हुई है डेमोक्रेसी के मामले में, राइट। और हम लोग दुनिया की लार्जेस्ट डेमोक्रेसी से इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी पे आ गए हैं। तो देखो ऑटोक्रेसी और इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी मतलब वही सेम चीज, ऑटोक्रेटाइजेशन, कि एक व्यक्ति जो है वो रूल कर रहा है, राइट, यानी कि पूरी कंट्री को एक व्यक्ति रूल कर रहा है। डेमोक्रेसी तो कहा जा रहा है उस कंट्री को, बट वहां पर इलेक्टोरल डेमोक्रेसी है, रिप्रेजेंटेटिव को इलेक्ट किया जा रहा है और वो एक रिप्रेजेंटेटिव अकेला जो है वो लीड कर रहा है, पूरी कंट्री को जो है वो रूल कर रहा है एक प्रकार से, राइट। अब देखो पूरी कंट्री को रूल करना और डेमोक्रेसी में रूल करना, वो एक दोनों अलग बात हो जाती है। एक तो डेमोक्रेसी में रहकर रूल करना, तो इसका मतलब है कि पब्लिक जैसा चाह रही है उसके अकॉर्डिंग कंट्री चल रही है, राइट। डेमोक्रेट, डेमोक्रेसी के अंदर अल्टीमेट पावर किसके हाथ में होती है? पब्लिक के हाथ में होती है, जनता के हाथ में होती है। जनता ही तो अपने रिप्रेजेंटेटिव को इलेक्ट करती है। अब यहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट हो गया, उसके बाद वो क्या कर रहा है, सामने वाला पूरी कंट्री को अपने अकॉर्डिंग, अपनी खुद की इच्छा से, जैसा डिक्टेटरशिप चलती है ना, तो वै-, वैसे ही ये पूरा अपनी इच्छा से उस कंट्री को रूल कर रहा है। तो ये वाली बात हो जाती है। तो ये चीज रिफ्लेक्ट करने की कोशिश करी कि इंडिया के अंदर ये वाली चीज हमें देखने को मिल रही है। और रीजन बिहाइंड दिस डाउनग्रेड, यानी कि जो डिग्रेडेशन हुआ है, डाउनग्रेड जो हुआ है, नीचे आए हमारी डेमोक्रेसी का स्टेटस जो है वो गिरा है, तो उसका जो रीजन है, उसकी जो वजह है वो ये है कि मीडिया का मुंह बंद किया जा रहा है, राइट। इंडिपेंडेंटली मीडिया को एक्शंस नहीं लिए, अ, अ, मतलब एक्शन नहीं ले पा रही है, अ, मीडिया हमारी कंट्री में। इवन मीडिया तक को करप्ट किया गया है, जैसा चाह रही है सरकार वैसा मीडिया बोल रही है। तो देखो इसी चीज से रिलेटेड हम लोग देख रहे हैं कि पिछले हफ्तों से, यानी कि 10 12 15 दिन से इसी प्रकार के कुछ ना कुछ एक ना एक, अ, आर्टिकल जो है वो 3-4 दिन में आ ही रहा है। तो ये वाला टॉपिक भी आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है, राइट, ये वाली बात। इसके अलावा बहुत ज्यादा उपयोग डिफेमेशन का किया जा रहा है, मानहानि का बहुत ज्यादा उपयोग किया जा रहा है, सेडिशन लॉज का बहुत ज्यादा उपयोग किया जा रहा है, देशद्रोही कानूनों का, लोगों का मुंह बंद कराया जा रहा है, लोगों को जेल में भेजा जा रहा है मानहानि के केस में, या फिर, अ, जैसे देशद्रोही के केस, केस में, जैसे उआपा की हम बात करें तो उआपा का उपयोग भी बहुत बुरी तरह से किया जा रहा है, राइट, गलत तरीके से किया जा रहा है। तो देखो उआपा भी आ गया, अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट का टॉपिक आ गया, तो इसके बारे में मैं आपको डिटेल में पढ़ा चुका हूं। और पिछले साल से उआपा, और इवन अब आप 2-3 दिन पुराने भी लेक्चर अगर उठा के देखोगे तो आपको उआपा का टॉपिक एक मिल जाएगा। तो उआपा लगातार आ रहा है news में, तो ये टॉपिक से रिलेटेड अब तो ऐसा हो गया कि 99.9% चांसेस है उआपा से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जाए, राइट। और इवन आपको बता दें गाइस, सेंसरशिप के मामले में इंडिया जो है बिल्कुल वैसी ही है जैसे कि पाकिस्तान हम लोग को देखने को मिलती है, यानी कि जैसा सरकार चाह रही है उसके अकॉर्डिंग मीडिया में चीजें चलें, जैसा सरकार चाह रही है उसके अकॉर्डिंग, अ, जो है वो मतलब, मतलब सोशल मीडिया में, मास मीडिया में जैसा सरकार चाह रही है वही सब चीजें जो है वो दिखाई दें, चलें, राइट। तो ये सेंसरशिप वाली जो चीज हो जाती है, तो ये वाली जो चीज है जैसी पाकिस्तान में है उसी प्रकार की इंडिया में भी हो गई है, ऐसा बताया जा रहा है। और हमारी कंट्री के जो नेबर्स हैं बांग्लादेश और नेपाल, उससे भी गिरी कंडीशन में हम लोग आ गए हैं सेंसरशिप के मामले में, यानी कि नीचे आ गए हैं। मतलब कि कुल मिलाकर सरकार जो है वो रूल कर रही है मीडिया को और पूरी चीजों को। और इससे रिलेटेड अभी कुछ आर्टिकल्स भी आए थे, आपको याद आ रहा होगा, सोशल मीडिया से रिलेटेड आर्टिकल्स हम लोग को देखने को मिले थे, ओटीटी प्लेटफॉर्म से रिलेटेड आर्टिकल्स हम लोग को देखने को मिले थे कि अल्टीमेटली, अ, सरकार जो है जैसा, जैसा वो कहेंगे उसके अकॉर्डिंग ओटीटी को चलना पड़ेगा। इवन मीडिया कंपनीज को भी, राइट, जो मीडिया कंपनीज होती है news वगैरह डिलीवर करती है, उनके लिए भी कुछ गाइडलाइंस इसी प्रकार की लाई गई हैं, राइट। तो ये वाली बात है। इसके अलावा डिफेमेशन, मानहानि का उपयोग फ्रीक्वेंटली, फ्रीक्वेंटली जर्नलिस्ट के ऊपर उपयोग किया जा रहा है उनका मुंह बंद कराने के लिए, राइट, और उनको जेल भेज दिया जा रहा है उआपा में, राइट। ऐसी चीज हम लोग को देखने को मिल रही है। सिविल सोसाइटीज वगैरह जो होती हैं, यानी कि जनता वगैरह जो मिलकर कुछ सिविल सोसाइटी बना लेती है, काफी सारे लोग ऐसे छोटे-छोटे यूनिट्स वगैरह बना लेते हैं सरकार का विरोध करने के लिए, राइट। तो उसमें भी बहुत समस्या जो है वो सामने आ रही है, बताया जा रहा है कि उनका भी मुंह बंद कराया जा रहा है, राइट। और कॉन्स्टिट्यूशन का जो कमिटमेंट है सेक्युलरिज्म का, उसके अगेंस्ट जो है वो कार्य किया जा रहा है। तो ये सब चीजें यहाँ पर बताई जा रही है इस रिपोर्ट के अंदर, ठीक है। और यूनिवर्सिटीज और अथॉरिटीज ने पनिशमेंट भी दी है स्टूडेंट्स को और एक्टिविस्ट को यूनिवर्सिटीज के अंदर, जो कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट में प्रोटेस्ट कर रहे थे, राइट। तो सीएए में जो स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट कर रहे थे तो उनको भी पनिशमेंट दी गई है, पनिश किया गया है। तो ऐसी चीज, यानी कि देखो डेमोक्रेसी में क्या होता है कि हर एक इंडिविजुअल जो है वो बोल सकता है, उसके पास फ्रीडम होती है, राइट, कि वो अपना पक्ष जो है वो रख सकता है, अपना ओपिनियन सामने रख सकता है, बट यहाँ पर ऐसा नहीं हो रहा है। तो यही सब वजह है जिसके कारण से इंडिया की बताया जा रहा है कि जो डेमोक्रेसी का स्टेटस है उसमें गिरावट रिकॉर्ड की गई है। रिपोर्ट ने यह भी बताया कि सिविल सोसाइटी जो है उसको उसका मुंह बंद कराया जा रहा है, राइट, यानी कि उनके ऊपर लगाम जो है वो लगाई जा रही है। तो ये वाली बात यहाँ पर बताई जा रही है। और ऑर्गेनाइजेशन जो कि हिंदुत्व मूवमेंट से जुड़े हुए हैं तो उनको फ्रीडम दी जा रही है, उनको और ज्यादा फ्रीडम मिल गई है, तो ये वाली चीज बताई जा रही है। और ग्लोबल लेवल पर फ्रीडम की अगर हम लोग बात करें वैश्विक स्तर पर, ये तो इंडिया की बात करी इस रिपोर्ट ने, वैश्विक स्तर की बात करें तो लिबरल डेमोक्रेसी जो हम लोग को देखने को मिलती है, यानी कि जहां पर एक्चुअल में फ्रीडम वगैरह जो होती है तो वो भी डिमिनिश हो गई है, यानी कि ग्लोबल लेवल पर भी डेमोक्रेसी का जो स्टेटस है उसमें गिरावट आई है पिछले दस सालों में। इकतालीस कंट्री से बत्तीस कंट्री बच गई हैं, तो ये चीज बताया जा रहा है। और ग्लोबल डिक्लाइन जो है पिछले दस सालों में जो हुआ है वो, और जो कंटिन्यू हम लोग को 2020 के बाद भी देखने को मिल रहा है, वो स्पेशली एशिया पैसिफिक क्षेत्र, सेंट्रल एशिया, ईस्टर्न यूरोप और लैटिन अमेरिका में रिकॉर्ड किया गया है, देखने को मिला है। और लेवल ऑफ डेमोक्रेसी जो है एवरेज ग्लोबल सिटीजन के द्वारा 2020 में जो एंजॉय की गई थी, यानी कि एवरेज तौर पर पूरे दुनिया भर में जो डेमोक्रेसी जो लोगों ने एंजॉय करी थी, वो जो डेमोक्रेसी का जो एंजॉयमेंट था वो 1990 के लेवल से भी डाउन डाउन हो गया, यानी कि जो 1990 में जो डेमोक्रेसी का जो लेवल था लोगों के पास एवरेज तौर पर, तो उस लेवल से भी नीचे जो है वो डेमोक्रेसी का लेवल चला गया है, राइट। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है। और इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी की बात करें, उसके बारे में आपको ऑलरेडी समझा ही चुका हूं कि रिप्रेजेंटेटिव को इलेक्ट किया जाता है, जहां पर इलेक्शंस वगैरह होते हैं, पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव को इलेक्ट करती है, तो इलेक्ट होने के बाद फिर वो क्या कर रहे हैं, पब्लिक को छोड़कर अपने अकॉर्डिंग जो है वो रूल करना चाह रहे हैं कंट्री के ऊपर। तो ये इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी जो है ये ये बहुत ज्यादा पॉपुलर रही है। इसमें 87 कंट्रीज इन्वॉल्व थी, जहां पर पूरे दुनिया भर की 68% पॉपुलेशन जो है वो रहती है, रिसाइड करती है। और काफी सारी जी ट्वेंटी कंट्रीज भी हैं, जैसे कि Brazil, India, Turkey, United States of America, ये भी इसी का हिस्सा बन गई है, राइट, यानी कि इसी प्रकार की रिजीम का, इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी का। इसके अलावा काफी सारी डेमोक्रेटाइजिंग कंट्रीज हम लोग को देखने को मिल रही हैं, ये बिल्कुल आधी हो गई हैं, 16 से भी नीचे जा चुकी हैं, और मियरली चार परसेंट की जो ग्लोबल पॉपुलेशन जो है वो ही सिर्फ प्रॉपर तरीके से डेमोक्रेसी को एंजॉय कर पा रही है, राइट। तो ये चीज यहां पर बताया जा रहा है। और भारत के लिए चिंता करने वाली बात क्या है गाइस, तो इसकी अगर हम लोग बात करें तो देखो हमने कुछ समय पहले ही डिस्कस किया था कि इंडिया का जो स्टेटस है वो पार्शियली फ्री जो है वो हो गया है, राइट। तो वर्ल्ड रिपोर्ट जो फ्रीडम की हम लोग को देखने को मिली थी यूनाइटेड स्टेट्स की एक वॉचडॉग फ्रीडम हाउस के द्वारा, तो उसने इंडिया का जो स्टेटस है डेमोक्रेसी का, फ्रीडम का, उसको डाउनग्रेड किया था, राइट। तो ये एक चीज थी और उसी के बाद फिर अब ये रिपोर्ट सामने आई है जिसने भी, जिसने अगेन डेमोक्रेसी का जो स्टेटस है वो, वो डाउनग्रेड करके इंडिया का बताया है। और मार्च पिछले साल रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, इसने भी इंडिया को चाइना के साथ, रशिया के साथ, ईरान और सऊदी अरेबिया के साथ जो है वो रखा है उस मामले में जहां पर जो प्रेस की फ्रीडम जो है वो छीन ली जाती है, यानी कि इन इन कंट्रीज में प्रेस के पास कोई फ्रीडम नहीं है, उसी, अ, कंट्रीज की लिस्ट में इंडिया को भी रख दिया है, राइट, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा पिछले साल। और यूनाइटेड स्टेट्स गवर्नमेंट की रिलीजियस फ्रीडम मॉनिटर के द्वारा भी ये रिकमेंड किया गया है कि इंडिया को कंट्रीज ऑफ स्पेशल कंसर्न की लिस्ट में रखा जाए, क्योंकि इंडिया के अंदर रिलीजियस फ्रीडम भी जो है वो नहीं है। इंडिया में काफी सारे लोग जो है वो रिलीजियस फ्रीडम को एंजॉय नहीं कर पा रहे, लोगों को डिस्क्रिमिनेट किया जा रहा है रिलीजन के आधार पर। तो इस पर भी हमने काफी डिटेल में चर्चा करी थी। फिर बाद में आकर अप्रैल में इंडिया की रैंक जो है 142 हो गई थी आउट ऑफ 180 कंट्रीज, और इसी प्रेस फ्रीडम इंडेक्स की रिपोर्ट में, राइट, दो रैंक जो है वो नीचे गिरा दी गई थी। तो ये सब चीजें भी सामने हम लोग को देखने को मिली है। और कंट्री की रैंक जो है वो, आ, मतलब 26 प्लेसेस, 26 प्लेसेस नीचे गिर गई थी, 105 हो गई थी एक सौ बासठ कंट्री में, राइट, यानी कि टोटल 162 कंट्रीज एंड टेरिटरीज में इंडिया की रैंक 105 बताई गई। ग्लोबल इकोनॉमिक फ्रीडम इंडेक्स के मामले में, जिसको फ्रेजर इंस्टीट्यूट के द्वारा रिलीज किया गया था कनाडा में 2020 में, और December 2020 में इंडिया की रैंक जो है इसमें भी हम लोग को अगेन गिरावट देखने को मिली थी। Cato Institute human freedom index में 162 कंट्री में 111 कंट्री इंडिया की रैंक बताई गई। और इन रिपोर्ट में यह बताया जा रहा है कि भारत की जो गिरावट हुई है, इंडिया ने जो डाउनग्रेड जो या फिर इंडिया के अंदर जो डिक्लाइन जो हम लोग को देखने को मिला है, ये केवल, केवल पिछले कुछ वर्षों में लोकतांत्रिक स्वतंत्रता की निगरानी करने वाले स्वतंत्र संस्थाओं द्वारा संकलित सूचकांकों में इस गिरावट को दर्शाता है, राइट। तो यानी कि इंडिपेंडेंट बॉडीज जो कि मॉनिटर करती हैं डेमोक्रेटिक फ्रीडम्स को पिछले कुछ सालों में, यानी कि काफ-, काफी सारी ऐसी, अ, कंपनीज हैं, ऐसे इंस्टीट्यूशन हैं जो कि, अ, मतलब डेमोक्रेसी के फ्रीडम को मॉनिटर करते हैं, तो उन सभी में इंडिया की रैंक जो है डेमोक्रेसी के मामले में या उनका जो स्टेटस है इंडिया का डेमोक्रेसी के मामले में, उसमें गिरावट रिकॉर्ड की गई है। तो ये चीज यहाँ पर इस रिपोर्ट के थ्रू हमें पता लगी। तो ये था इस पूरा ओवरऑल टॉपिक जिसकी आपको एक अच्छी जानकारी होनी चाहिए इस रिपोर्ट के बारे में। गाइस जब इस news की बात करें तो देखिए बताया जा रहा है कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने लिखित में चीफ सेक्रेटरीज जो नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश के हैं उनको कहा है कि वो अप्रोप्रिएट एक्शन लें, कानून के अकॉर्डिंग ये चीज चेक की जाए कि कोई भी इलीगल तरीके से म्यांमार से इंडिया में ना एंटर हो पाए। आपको पता है गाइस, हमने डिस्कस भी किया है कि म्यांमार के अंदर मिलिट्री रूल लगा हुआ है, मिलिट्री कूप, सैन्य तख्ता पलट हम लोग को देखने को मिला है। उसके बाद काफी सारे लोग जो म्यांमार में रह रहे हैं वो हमारे देश के काफी सारे लोगों से बार-बार बातचीत कर रहे हैं, चर्चा कर रहे हैं कि हाँ, हमारी कंट्री के जो लोग हैं वो हमारी कंट्री की सरकार से बोलें कि उनको जो है वो शरण दी जाए हमारी कंट्री के अंदर। तो काफ़ी सारे लोग जो है वो इस प्रकार की बात में बात कर रहे हैं और इसके बारे में भी हालांकि हमने कुछ दिनों पहले डिस्कस भी किया था कि म्यांमार में रहने वाले काफ़ी सारी जो ट्राइबल ग्रुप्स हैं, कम्युनिटीज जो है वो इंडिया की ट्राइबल ग्रुप्स और कम्युनिटीज के साथ लगातार बातचीत कर रही हैं कि उनको जो है वो अलाउ किया जाए इंडिया में रहने के लिए, राइट, इंडिया उनको शरण दे। तो केंद्र ने क्या कहा, तो सबसे पहली बात तो आपको बता देगा कि कोई भी स्टेट गवर्नमेंट, हमारी जो भी स्टेट्स हैं उनके पास किसी भी प्रकार की पावर नहीं है एक रेफ्यूजी को, यानी कि एक रेफ्यूजी स्टेटस वाले व्यक्ति को एक फॉरेनर ग्रांट करने की। मतलब कि कोई व्यक्ति है जो कि अपना देश छोड़ रहा है, राइट, और छोड़कर हमारी कंट्री में आना चाह रहा है, तो इस प्रकार की यानी कि पावर देने की या फिर इस प्रकार का असाइलम प्रोवाइड कराने की या शरण प्रोवाइड कराने की पावर जो है वो स्टेट गवर्नमेंट के हाथ में नहीं है। और इवन इंडिया की बात करें तो India United Nations refugee convention जो 1951 का है और उसके जो 1967 के जो प्रोटोकॉल हैं उसकी इंडिया सिग्नेटरी नहीं है, यानी कि हम लोगों ने यूनाइटेड नेशन के इस रेफ्यूजी कन्वेंशन को साइन नहीं किया है। तो ये रेफ्यूजी कन्वेंशन क्या है तो उसके बारे में बताऊंगा मैं आपको, बट उससे पहले ये चीज ध्यान में रखना, तत-, तत्मडाव ये क्या होता है, तो ये म्यांमार मिलिट्री को तत्मडाव कहते हैं, राइट। तो म्यांमार मिलिट्री ने म्यांमार के ऊपर कंट्रोल कर लिया है 1 फरवरी को। आपको पता होगा हमने काफी ज्यादा डिटेल में इस टॉपिक को भी डिस्कस किया हुआ है। जिन स्टूडेंट्स ने ये म्यांमार के तख्ता पलट वाले टॉपिक को ऑलरेडी कवर कर लिया है वो एक बार आप जाकर रिवाइज कर लीजिए, मैगजीन वगैरह से पढ़ लीजिए। और बाकी जिन स्टूडेंट्स ने नहीं किया है, जो स्टूडेंट्स अभी अभी जुड़े हैं, आप अपना जो टेलीग्राम का जो चैनल है उसको ज्वाइन कर लो। टेलीग्राम के ग्रुप को, चैट लाइक ब्यूरोक्रेट्स का ग्रुप है, नीचे डिस्क्रिप्शन पर उसकी लिंक आपको मिल जाएगी, उसको ज्वाइन कर लो आप। वहां पर स्टूडेंट से पूछ लेना म्यांमार, अ, मिलिट्री वाले टॉपिक को या म्यांमार में जो तख्ता पलट हुआ था वो किस दिन मैंने कराया, तो जब भी मेरे स्टूडेंट उस टॉपिक को रिवाइज करेंगे वो आपको बता देंगे, या फिर अगर मैं फ्री रहा, मैंने आपका मैसेज देख लिया तो फिर मैं आपको, अ, रिप्लाई कर दूंगा, वो डेट आपको बता दूंगा, तो उस डेट में जाकर आप देख लेना। और इंडिया और म्यांमार की एक फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन ध्यान में रखो कि सोलह सौ तिरालीस, sixteen hundred and forty three kilometre की जो बाउंड्री है वो इंडिया और म्यांमार के बीच की हम लोग को देखने को मिलती है। अब थोड़ी सी बात करते हैं यूनाइटेड नेशन के इस रेफ्यूजी कन्वेंशन 1951 के बारे में। तो यूनाइटेड नेशन की ये मल्टीलेटरल ट्रीटी है, राइट, जो कि डिफाइन करती है एक रेफ्यूजी को कि रेफ्यूजी जो है वो कौन होंगे, तो रेफ्यूजी की डेफिनेशन देती है, राइट, परिभाषित किया गया है, अ, शरणार्थियों को, रेफ्यूजीज को, राइट। और शरण दी, शरण दिए जाने वाले व्यक्ति, यानी कि जो व्यक्ति हैं जिनको असाइलम ग्रांट किया जाता है, तो उनके अधिकारों के बारे में डिफ-, डिफाइन किया हुआ है कि उनका, उनके राइट्स कौन से होंगे, राइट। और शरण, शरण देने वाले जो राज्य जो होते हैं, जो नेशन जो होते हैं, जो कि असाइलम ग्रांट करते हैं, तो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है, तो उसको प्रॉपर तरीके से डिफाइन किया हुआ है इस कन्वेंशन के अंदर, राइट। तो ये चीज आप लोग को थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। दो चीज डिफाइन की हुई है कि जो व्यक्ति है, जो रेफ्यूजी है, जिसको उसके पास राइट होगा कि उसको शरण मिलना चाहिए, असाइलम उसको मिलना चाहिए, और उसके पास और क्या-क्या अधिकार हैं तो उसको डिफाइन किया हुआ है। और जिस राष्ट्र में उस व्यक्ति को, जिस कंट्री में उस व्यक्ति को शरण मिल रही है, तो उस कंट्री की क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होंगी उसको डिफाइन किया हुआ है। और क-, कन्वेंशन ने ग्रांट किए हुए हैं कुछ राइट्स इंडिविजुअल के, कि एक इंडिविजुअल जो है वो अपनी कंट्री को छोड़कर दूसरी कंट्री जा सकते हैं, राइट। और अगर उस कंट्री के अंदर race, religion, nationality, affiliation to a particular social group या पॉलिटिकल ओपिनियन, मतलब कि उस कंट्री के अंदर उन लोगों को किसी प्रकार का एक्सप्लॉइटेशन अगर सहना पड़ रहा है उस कंट्री के अंदर, right, race wise, religion wise, nationality wise, तो वो उस कंट्री को छोड़कर दूसरी कंट्री में जाकर शरण ले सकते हैं। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है, राइट। और इस प्रकार के व्यक्ति को शरण देनी चाहिए, तो ये चीज यहां पर बताई गई है। और आपको बता दें गाइस कि इस कन्वेंशन के अंदर यह भी निर्धारित किया गया है कि किन लोगों को शरण के रूप में घोषित नहीं किया जा सकता, यानी कि किन को जो है वो असाइलम नहीं प्रोवाइड किया जाएगा, जैसे कि किसी युद्ध अपराधी को, किसी वॉर क्रिमिनल्स को नहीं किया जा सकता, राइट। और साथ ही साथ इस कन्वेंशन के अंदर हमें यह भी देखने को मिलता है कि जारी किए गए यात्रा दस्तावेजों के धारकों के लिए वीजा मुक्त यात्रा का भी प्रावधान किया गया, यानी कि जो भी इस कन्वेंशन के थ्रू जो भी लोग आते हैं उनको वीजा फ्री ट्रैवल भी प्रोवाइड किया जाता है। तो ये सब कुछ अधिकार, ये सब कुछ राइट्स हैं जो एंजॉय करते हैं इस कन्वेंशन में आने वाले लोग, राइट, शामिल किए जाने वाले लोग। और कन्वेंशन जो है गाइस, जो 1948 का universal declaration of human rights जो है उसके आर्टिकल 14 के आधार पर बनाया गया है, तैयार किया गया है, जो कि रिकॉग्नाइज करती है एक इंडिविजुअल के राइट्स को, एक इंडिविजुअल के अधिकारों को कि उसको असाइलम मिलना चाहिए, वो असाइलम मांग सकता है, राइट। अगर दूसरी कंट्री से, अगर उसकी कंट्री के अंदर उसको कुछ उत्पीड़ना सहनी पड़ रही है या फिर एक्सप्लॉइटेशन सहना पड़ रहा है, तो वो दूसरी कंट्री के पास जाकर असाइलम जो है वो मांग सकता है, वहां पर रह सकता है। और एक रेफ्यूजी को वेरियस राइट्स और बेनिफिट जो है वो प्रोवाइड किए जाते हैं उस कंट्री के अंदर। और उसके अलावा जो इस कन्वेंशन के अंदर मौजूद जो राइट्स और बेनिफिट्स जो लिखे हुए हैं उसके अलावा वो कंट्री भी अलग से उनको एड ऑन राइट्स और बेनिफिट जो है वो प्रोवाइड करा सकती है। और 1967 का जो प्रोटोकॉल है उसमें इंक्लूड कर लिया गया है रेफ्यूजीज को सभी कंट्रीज के, कि सभी कंट्रीज के रेफ्यूजी जो है वो एक कंट्री में आकर शरण ले सकते हैं। और यही एक वजह है मेन तौर पर जिस पर हम लोगों ने जो है वो अपोज किया हुआ है कि हम लोग ने इसीलिए साइन नहीं किया हुआ है, क्योंकि हमारी जो नेबर कंट्रीज हैं उससे अगर रेफ्यूजी अगर हमारी कंट्री के अंदर एंटर कर जाते हैं, राइट, हम लोग उन्हें शरण देते हैं और फिर अगर हम आइडेंटिफाई नहीं कर पाए कि वो टेररिस्ट हैं या क्या हैं, तो फिर हमारी कंट्री के लिए बड़ी दिक्कत वाली कहानी हो सकती है। तो ये इस चीज़ को देखते हुए हम लोगों ने इसको साइन नहीं किया, हमें इसकी सिग्नेटरी नहीं है, ठीक है। तो ये वाली चीज़ भी आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए इसके बारे में। क्लियर है आपको यहाँ तक बात है, कोई दिक्कत तो नहीं? अब आगे की बात करते हैं, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट्स की यहाँ पर बात हो रही है, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक।
ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से वर्ष 1991 में लागू किए गए उपासना स्थल अधिनियम यानी कि प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट जो हम लोग को देखने को मिलता है, राइट, तो उसको चुनौती देने वाली याचिका पर जवाब देने को कहा है। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नमेंट से कहा है कि रिस्पॉन्ड करें, एक पिटीशन आई है जो कि चैलेंज कर रही है प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 को, राइट। और इस एक्ट के तहत जितने भी धार्मिक स्थल होते हैं यानी कि पूजा करने वाले स्थल जो होते हैं जहां पर पूजा अर्चना की जाती है, तो उनको 15 अगस्त 1947 की स्थिति में स्थिर रखने का प्रावधान किया गया था। मतलब कि क्या है, इसका आसान भाषा में क्या मतलब है, तो 15 अगस्त 1947 में जैसे कि एक जगह है यहाँ पर मस्जिद बनी है, एक जगह पर, अ, जो है वो मंदिर बना है, ठीक है, तो एक जगह पर मस्जिद है, एक जगह पर मंदिर है, हमें ये चीज देखने को मिल रही है। अब यहाँ पर कहा गया कि 1947 में अगर इस जगह पर मंदिर है तो ये मंदिर ही रहेगा, इसको कन्वर्ट नहीं किया जाएगा मस्जिद में, कोई भी विवाद चल रहा हो किसी भी प्रकार का तो इसको कन्वर्ट नहीं किया जाएगा। इस जगह पे अगर मस्जिद है तो मस्जिद में ही कंटिन्यू रहेगी, कोई और कम्युनिटी, कोई और ग्रुप, कोई और धर्म के लोग इस पर इसको कन्वर्ट नहीं करा सकते, राइट, या मंदिर को मस्जिद में या मस्जिद को मंदिर में। तो ये वाली चीज यहाँ पर बताई गई। अब आप बोलोगे सर अभी तो बाबरी मस्जिद का केस हमने देखा, वो कैसे आया, इस ये कानून में ये लिखा है, तो, तो वो भी बताऊंगा, टेंशन मत लो, मुझे भी पता है कि आपके दिमाग में क्या डाउट चल रहा है, राइट। आगे की बात करें, पूरा मुद्दा क्या है, तो अदालत में इस पर्टिकुलर उपासना स्थल अधिनियम जो ये कानून हम लोग को देखने को मिलता है, right, places of worship act जो हमें देखने को मिलता है, उसको चुनौती देने वाली ये जो याचिका दाखिल, दा, दाखिल की गई है, जिसमें इस कानून को मनमाना, तर्कहीन और पूर्वभावी बताया गया है, आर्बिट्ररी, इरेशनल और रेट्रोस्पेक्टिव बताया गया है। इस कानून के अनुसार 15 अगस्त 1947 एक सीमा तिथि कट ऑफ डेट के रूप में निर्धारित की गई है कि ये मतलब कट ऑफ डेट कर दिया गया है इसको, राइट। और यह कानून हिंदुओं, जैनियों, बौद्धों और सिखों को उन पूजा स्थलों जिन पर कट्टरपंथी बर्बर आक्रमणी, आक्रमणकारियों द्वारा हमला किया गया था, यानी कि फॉरेन नेशन से आकर जिन लोगों ने हमला किया था वहां पर अपने अपने रिलीजियस प्लेस जो है वो बना दिए थे, हिंदू, हिंदूज के, सिख के, जैन के, बुद्धिस्ट के जो रिलीजियस प्लेसेस जो है उसको डिस्ट्रॉय कर दिया था, तो उस पर ये फिर से दावा नहीं कर पा रहे, यानी कि ये सब जो कम्युनिटी है हिंदू, जैन, बुद्धिस्ट, सिख, तो ये फिर से अपने, अ, उस जगह पर, उस प्लेस पर दावा नहीं कर पा रहे जिस प्लेस पर फॉरेनर्स ने आकर हमला करके अपनी प्लेस जो है वो बना ली थी। तो ये चीज यहां पर बताया गया, राइट। तो ये इसको लेकर चुनौती करी है। जो याचिकर्ता जो है, पेटिशनर जो है, उनका कहना यह है कि कानूनी दावों से संबंधित इस पर्टिकुलर कानून के प्रावधान, जो सेक्युलरिज्म जो हम लोग को देखने को मिलता है, धर्म निरपेक्षता जो हमें देखने को मिलती है, उसके जो प्रिंसिपल्स हैं, उसके जो सिद्धांत है, उसके ये खिलाफ है, ठीक है। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है। तो आप बात समझे कि केस क्या है, समझ में आया कि नहीं आया? केस सिंपल सा ये है कि जो जैसे कि जो अलग-अलग जो कम्युनिटी है जो इंडिया में हमेशा से रह रही थी, राइट, ऐसा बताया गया है, मतलब इस पिटिशनर ने ये चीज बताई है कि जो अलग-अलग जो कम्युनिटी है वो किसी अपनी खुद की पुरानी प्लेसेस पर हक जो है वो नहीं जमा पा रहे हैं, क्लेम जो है वो नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि इस कानून ने कट ऑफ डेट लगा दी है 1947 की, कि 1947 के बाद, 15 अगस्त 1947 के बाद किसी भी वर्शिप प्लेस को कन्वर्ट नहीं किया जा सकता जो ऑलरेडी 1947 में थी। मतलब कि 1947 से पहले जो थी प्लेसेस और 1947 15 अगस्त वाले दिन अगर कोई प्लेस में अगर मंदिर बना है तो मंदिर ही रहेगा, कहीं पर मस्जिद बनी है तो वो मस्जिद ही रहेगी, उसको आप चैलेंज नहीं कर सकते या कोई और कम्युनिटी उसे चैलेंज नहीं कर सकती। क्लियर हुई बात है? आगे की बात करते हैं। इस पर्टिकुलर कानून का क्या उद्देश्य है, क्या ऑब्जेक्टिव है? तो मेन एम इस कानून का यह है कि स्टेटस जो है किसी भी प्लेस ऑफ वर्शिप का उसको फ्रीज कर देना। वही चीज मैंने जो आपको बताई जो कि 1947, 15 अगस्त 1947 को थी। और इसमें यह भी प्रोवाइड किया गया है कि रिलीजियस कैरेक्टर जो है उसको मेंटेन करके रखना है ऐसे प्लेसेस का जो उस दिन थे, 15 अगस्त वाले दिन थे, यानी कि वो कैरेक्टर, रिलीजियस कैरेक्टर जो पूजा अर्चना है, जो नियम वगैरह है, वो वैसे ही रहेंगे, उसी प्रकार से रहेंगे जिस प्रकार से चलते आ रहे हैं, जिस धर्म के हैं उसी धर्म के अकॉर्डिंग रहेंगे। और इसके अलावा कोई भी नया क्लेम जो है वो किसी भी ग्रुप के द्वारा, यानी कि पास्ट स्टेटस को ध्यान में रखते हुए नहीं किया जा सकता, राइट। कोई अटेम्प्ट नहीं कर सकता कि उस स्ट्रक्चर पर पुराने, यानी कि ये नहीं बोल सकता कि इस जगह पर मस्जिद है तो ये जगह जो है वो पहले के समय पे 10 साल पहले यहाँ पे मंदिर हुआ करता था, अब इसको मस्जिद कन्वर्ट कर दिए तो हमें वापस मंदिर में चाहिए, तो ऐसा कोई क्लेम, ऐसा कोई दावा जो है वो नहीं कर सकता। समझ पा रहे हो बात को? तो ये चीज है, राइट। इस चीज को होप करते हुए किया गया कि ये कानून जो है वो मदद करेगा जो कम्युनल हार्मोनी जो है वो लॉन्ग रन में प्रिजर्व हो सकेगी। मतलब कि यहाँ पर कह दिया गया कि ये जो कानून है, जैसे कि जो मंदिर मस्जिद का जो विवाद चल रहा था 1947 के समय पर, तो ये उस यहाँ पे कट ऑफ डेट डालकर ये रख दिया गया कि आगे चल के, यानी कि कुछ साल बाद, 40-50 साल के बाद ये हार्मोनी जो है हम लोग को देखने को मिलेगी, यानी कि कोई किसी के बीच में कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होगी, लोग स्थिर हो जाएंगे, बोलेंगे हाँ चलो ठीक है यार, छोड़ो जाने दो विवाद को। ऐसा होता है ना कि कई बार कुछ विवाद चल रहा है, अगर उस पर वहीं पर रोक लगा दी गई, उस पर स्टेटस दे दिया कि हाँ ये ऐसी कंटिन्यू रहेगा, तो कुछ जनरेशन के बाद फिर लोग उस पर ध्यान नहीं देंगे, तो हार्मोनी हम लोग को देखने को मिलेगी, राइट। ये, ये वाली इस उद्देश्य के साथ ये चीज की गई थी, राइट। तो इसमें कुछ की फीचर्स क्या क्या है, तो एक्ट ने डिक्लेयर किया था रिलीजियस कैरेक्टर जो होगा प्लेस ऑफ वर्शिप का वो कंटिन्यू रहेगा, वो सेम चीज जो मैंने भी आपको बताई। और कोई भी पर्सन कन्वर्ट नहीं कर सकता किसी भी प्लेस ऑफ वर्शिप को, राइट, जो, जो, जो कि कोई रिलीजियस डिनोमिनेशन का है उसको एक डिफरेंट डिनोमिनेशन में या सेक्शन में कन्वर्ट नहीं कर सकता। वही चीज मंदिर को मस्जिद में, मस्जिद को मंदिर में, वो वाली बात। इसने डिक्लेयर किया कि कोई भी किसी भी प्रकार की और सभी प्रकार की कोई भी सूट हो, अपील हो या कोई भी और दूसरी प्रोसीडिंग हो कन्वर्ट से रिलेटेड, वो यहां पर जो है वो अप्लाई नहीं होगी, कि कोई भी फर्दर लीगल प्रोसीडिंग जो है वो अप्लाई नहीं होगी। मतलब कोई भी सूट नहीं कर सकता है प्लेस ऑफ वर्शिप के ऊपर, यानी कि कोई भी अपील नहीं कर सकता उसको चेंज करने से रिलेटेड कोर्ट वगैरह में, या किसी कानून का सहारा लेते हुए कोई इस प्रकार से कन्वर्जन में नहीं करेगा।
बट अब काम की बात आप लोगों के लिए, इसमें एक्सेप्शन हम लोग को देखने को मिल रहे हैं। क्या क्या एक्सेप्शन है, तो ये बताया गया कि अब जो प्रोविजन के बारे में बात करेंगे वो अप्लाई नहीं होगा। जैसे कि अगर कोई बिल्डिंग एंशियंट है, हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट है कोई, या कोई आर्कियोलॉजिकल साइट्स है, या फिर कोई रिमेन्स हम लोग को देखने को मिल रहा है जो कि ancient monuments and archaeological sites and remains act 1958 के तहत कवर किया गया है, तो वो इसमें शामिल नहीं होगा। फर्स्ट पॉइंट। सेकेंड पॉइंट, जिसका ऑलरेडी केस जो है वो सेटल हो चुका है, डिस्पोज हो चुका है, राइट, तो वो इसके अंदर शामिल नहीं होगा, राइट। या कोई भी पार्टी जो है वो कन्वर्-, कन्वर्जन से रिलेटेड अगर उन्होंने सेटल कर दिया है केस को, यानी कि एक अथॉरिटी ने केस का जजमेंट दे दिया है, तो फिर से जो है वो दोबारा से रिवाइज करने की बात नहीं की जा सकती। तो ये वाली बात यहाँ पर कही गई है। और अब आपके काम की बात कि ये कानून जो है वो अप्लाई नहीं होगा प्लेस ऑफ वर्शिप वाला, राइट, जिसको कॉमनली हम लोग रेफर करते हैं राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद वाला जो, वो हम लोग को देखने को मिलती है, और इससे रिलेटेड जो केस भी है उसका फाइनल जजमेंट भी जो है वो आ चुका है, राइट। तो इस कानून के ओवरराइडिंग इफेक्ट जो है वो किसी और दूसरे कानून जो अभी फोर्स में है उसमें नहीं होने वाले हैं। तो ये वाली बात यहाँ पर बताई गई है। तो ये इसके कुछ एक्सेप्शन है जिसको हम लोगों ने समझा, जिसको हम लोगों ने जाना, और ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक आप लोगों का ये कानून का प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट, ठीक है। तो ये चीज आप लोग को थोड़ी सी समझनी थी, ध्यान में रखनी थी। गाइस, जब बात हो रही है स्टेट इलेक्शन कमीशन के बारे में, तो ये टॉपिक स्टेट इलेक्शन कमीशन का news में क्यों था ये मैं आपको थोड़ी देर से बताऊंगा। पहले जो आप लोगों के लिए काम की चीज है उसको डिस्कस करते हैं, स्टेट इलेक्शन कमीशन के बारे में बात करते हैं। The constitution of India vest in the state election commission consisting of state election commissioner, the superintendence, direction and control of the preparation of electoral rolls for conduct of all election to panchayats and municipalities. तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ने ये चीज कही है कि स्टेट इलेक्शन कमीशन जो है वो सभी इलेक्शन जितने भी होते हैं पंचायत के और म्युनिसिपैलिटीज के, तो उन इलेक्शन को कंडक्ट करने का, उन इलेक्शन को यानी इलेक्शन से रिलेटेड डायरेक्शन देने का, कंट्रोल करने का और इलेक्टोरल रोल्स को प्रिपेयर करने का जो जिम्मा होगा वो स्टेट इलेक्शन कमीशन के अंडर होगा। और इसके बारे में हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 243 के से लेकर 243 ZA पर हम लोग को देखने को मिलता है। तो आपको ध्यान में रखना है, अगर क्वेश्चन आ जाए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है वो कौन सी कौन सी इलेक्शन कंडक्ट कराती है हमारी कंट्री के अंदर, और उसमें अगर आ जाए म्युनिसिपैलिटीज का और पंचायत का इलेक्शन, तो फिर आप उसको जो है वो रॉन्ग मार्क कर देना, क्योंकि म्युनिसिपैलिटीज का और पंचायत का जो इलेक्शन होता है हमारी कंट्री के अंदर सभी जगह पर, उसको कंडक्ट करने का जिम्मा जो होता है वो स्टेट इलेक्शन कमीशन के अंडर होता है, ठीक है। तो ये चीज आप लोग को ध्यान में रखनी है। और इसमें हम लोग को स्टेट इलेक्शन कमिश्नर देखने को मिलते हैं जो कि ये जिम्मा संभालते हैं, राइट। और स्टेट इलेक्शन कमिश्नर किसके द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं? गवर्नर के द्वारा अपॉइंट किए जा, जाते हैं। तो ये चीज आप लोग को ध्यान में रखनी है। और एज पर आर्टिकल 243, आर्टिकल 243 के अकॉर्डिंग एक गवर्नर जो है when so requested by state election commission, एक गवर्नर को जब स्टेट इलेक्शन कमीशन जो है वो रिक्वेस्ट करते हैं Make available to the state election commission such staff as may be necessary for the discharge of the functions conferred on the state election commission by clause 1। अब देखो यहां पर यह कहा गया है कि स्टेट इलेक्शन कमीशन को जब भी, भी अगर लगता है कि इलेक्शन कंडक्ट करने के लिए उनको और स्टाफ की आवश्यकता पड़ेगी और लोगों की आवश्यकता पड़ेगी इलेक्शन को प्रॉपर तरीके से फ्री फेयर तरीके से कंडक्ट कराने के लिए, तो स्टेट इलेक्शन कमीशन गवर्नर से बात कर सकते हैं, उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं, उनसे बोल सकते हैं कि नोटिफिकेशन जारी करके कुछ और, अ, स्टाफ जो है वो अवेलेबल करवाया जाए, जिसके चलते वो प्रॉपर तरीके से इलेक्शन कंडक्ट करवा सकें, राइट। तो ये वाली बात है। और under the constitution establishment of local self government institutions is the responsibility of the state. और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के according local self government institution जो है, पंचायत हो गया, म्युनिसिपैलिटीज हो गई, तो इसको एस्टेब्लिश करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो होगी वो राज्य की होगी, राइट। और इसमें इसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो सेवन शेड्यूल के लिस्ट 2 की एंट्री 5 में हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। अब थोड़ी सी बात करते हैं पावर्स एंड रिमूवल के बारे में, स्टेट इलेक्शन कमिश्नर की पावर और उनके रिमूवल के बारे में। तो state election commissioner has the status, salary and allowances of a जज ऑफ हाई कोर्ट। तो जो जज होते हैं ना हाई कोर्ट के, उनकी जज जो हाई कोर्ट के जज की जो सैलरी होती है, जो उनको अलाउंसेस मिलता है, जो उनका स्टेटस होता है, सेम वही सैलरी अलाउंसेस स्टेटस एक स्टेट इलेक्शन कमिश्नर का भी होता है। And he can not be remove from the office except in the manner and on the on the like grounds as the जज ऑफ हाई कोर्ट एंजॉयज। तो जिस प्रकार से जो हाई कोर्ट के जो जज होते हैं उनको जो हटाया जाता है, रिमूव किया जाता है, जो प्रक्रिया होती है, अ, हाई कोर्ट, अ, जो के जज की, उनको हटाने की जो प्रक्रिया होती है, वही सेम प्रक्रिया यहां पर भी इस्तेमाल की जाती है जब एक स्टेट इलेक्शन कमिश्नर को हटाने की बात होती है। तो याद रखना, स्टेट इलेक्शन कमिश्नर को हटाने का जो प्रोविजन है वो बिल्कुल सेम वैसे ही होगा या प्रोसेस बिल्कुल सेम वैसी ही होगी जैसा कि हाई कोर्ट के एक जज को हटाने की होती है। क्लियर है आपको यहां तक बात है? तो ये चीज आप बहुत अच्छे से ध्यान रखो। Election commission of India and state election commission have similar mandate, do they also have similar power? तो क्या स्टेट इलेक्शन कमिश्नर कमीशन, देखो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास भी पावर होती है इलेक्शन करने कंडक्ट करवाने की, state election commission of commission, अ, के पास भी पावर होती है इलेक्शन को कंडक्ट कराने की, तो क्या उनके पास एक जैसी पावर होती है? तो इसकी अगर बात करें the provision of article 243 के, 243 के प्रोविजन के अकॉर्डिंग जो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का है, that provides for setting up of state election commission, state election commission को सेटअप करने के बारे में आर्टिकल 243 के में लिखा है, are almost identical to those of article 324। तो बिल्कुल सेम वैसा ही है जैसा कि आर्टिकल 324 में है, जो कि इलेक्शन कमीशन से रिलेटेड है। In other words, state election commissions enjoy the same status as of the election commission. तो ज-, जो स्टेटस स्टेट इलेक्शन कमीशन का होता है, सेम वैसा ही स्टेटस इलेक्शन कमीशन का भी हमें देखने को मिलता है। बात क्लियर हो रही है कि नहीं? In 2006, the Honorable Supreme Court emphasized the two constitutional authorities enjoy the same power. तो इवन ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने भी ये चीज क्लियर कर दी थी कि दोनों अथॉरिटीज जो है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया और state election commission, state election commission, ये दोनों सेम पावर जो है वो एंजॉय करेंगे। ठीक है, तो ये चीज यहां पर बताई गई। आगे की बात करें, in Krishan Singh Tomar versus Municipal Corporation of the City of Ahmedabad, the Honourable Supreme Court directed that the state government should abide by the orders of the state election commission during the conduct of panchayat and municipal election, just like they follow the instruction of election commission during assembly and parliament polls. तो सरकार जो होती है स्टेट गवर्नमेंट, जब असेंबली का, स्टेट असेंबली का या फिर जब भी पार्लियामेंट का जब इलेक्शन होता है, तो जैसा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया बोलती है वैसा स्टेट गवर्नमेंट को फॉलो करना होता है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के डायरेक्शन पर काम करना होता है। तो यहां पर एक केस था, उसमें भी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर ये बात कही, ये डायरेक्शन दिए स्टेट गवर्नमेंट को कि जैसा आप इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के डायरेक्शन को फॉलो करते हो पंचायत और असेंबली, सॉरी असेंबलीज और पार्लियामेंट के इलेक्शन के दौरान, वैसा ही सेम आपको फॉलो करना होगा स्टेट इलेक्शन कमीशन के ऑर्डर्स को, जो पंचायत और म्युनिसिपल इलेक्शन को कंडक्ट कराने के लिए स्टेट इलेक्शन कमीशन जो हमें देखने को मिलती है, तो उनके सेम उनके ऑर्डर को भी आपको फॉलो करना पड़ेगा। तो अब सरकार जो है उसको इक्वली, यानी कि मतलब जिस जिस प्रकार से वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के दिए गए डायरेक्शंस को फॉलो करती है, वैसे ही उनको स्टेट इलेक्शन कमीशन के द्वारा दिए गए डायरेक्शंस को भी फॉलो करना बाध्य है, ये बाइंडिंग है, ये चीज बाकायदा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने करके दे दी है, राइट। अब इन प्रैक्टिस की बात करें, in practice are state election commission as independent as election commission, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रैक्टिस में यानी कि देखो, एक तो चीज होती है थियोरेटिकल और एक होती है प्रैक्टिकल। तो प्रैक्टिकल तौर पर ऑन फील्ड जो इलेक्शन कमीशन जो पावर्स को इंडिपेंडेंट तरीके से एंजॉय करते हैं, क्या वो स्टेट इलेक्शन कमीशन एंजॉय कर सकते हैं? तो इस पर बात करेंगे। Although state election commissioner are appointed by the state governor, आप जानते हो कि state governor state election commissioner को अपॉइंट करते हैं, and can only be removed by impeachment. जो प्रक्रिया रिमूवल की होती है हाईकोर्ट के जज की, सेम वही प्रक्रिया स्टेट इलेक्शन कमिश्नर के रिमूवल की होती है, right. In the last two decades, पिछले 20 सालों में many have struggled to assert their independence, मतलब कि कुल मिलाकर इन प्रैक्टिस एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं state election commissioner same independence को जो कि इलेक्शन कमिश्नर एंजॉय करते हैं। One of the most widely remembered case of confrontation happened in Maharashtra in 2008। 2008 में एक केस हम लोग को सामने आया था। Then state election commissioner Nandlal was arrested and sent to jail for 2 days in March 2008 after the assembly found him guilty of breach of privilege in an alleged conflict over his jurisdiction and power.
मतलब कि उनको गिरफ्तार कर दिया गया कर दिया गया था और दो दिनों के लिए जेल भेज दिया गया था, यानी कि एक स्टेट इलेक्शन कमिश्नर को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया। कि कुल मिलाकर जो गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट, उसके पास ज्यादा पावर यहां पर दिखाई दे रही है स्टेट इलेक्शन कमीशन के कम, आ, के कंपैरिजन में, राइट, क्योंकि उसको अरेस्ट करके भेज दिया गया कमिश्नर को, राइट। बट वहां पर अगर इलेक्शन कमिश्नर होते तो उसको अरेस्ट नहीं कर सकते थे किसी, या चीफ इलेक्शन कमिश्नर को किसी भी तरीके से, राइट। और क्योंकि पूरी प्रक्रिया होती है ना उनको हटाने की, जैसे कि जुडिशरी की अगर हम लोग बात करें, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जज की या हाई कोर्ट के जज की अगर हम बात करें, तो उनकी रिमूवल की प्रक्रिया होती है, उनके मिसकंडक्ट जब भी, भी होता है तब, एकदम ऐसा नहीं कि तुरंत उन्हीं को अरेस्ट करके जेल में जो है वो डाल दिया जाए, तो वो पूरी प्रक्रिया होती है, पूरी वो लेजिस्लेटिव प्रक्रिया भी हम लोग को उसमें इन्वॉल्व होकर देखने को मिलती है। बट यहां पर कुल मिलाकर सामने से हमने पूरी प्रॉपर चीज क्या दिखाई दे रही है कि स्टेट गवर्नमेंट ज्यादा पावर जो है उसके हाथ में हमें देखने को मिल रही है। अगर इसकी हम बात करें, जब भी, भी पावर का इस प्रकार से, शक्तियों का जब इस प्रकार से जब टकराव जब सामने देखने को मिला 2008 में, तब उस समय एक स्टेट इलेक्शन कमिश्नर को जेल भेज दिया गया। तो ये तो कुल मिलाकर सीधी सीधी बात यही हो गई ना कि स्टेट गवर्नमेंट के पास ज्यादा पावर है, state government is more powerful than state election commissioner, right, election के समय पर। तो ये वाली बात यहां पर बताई जाती है। अब गाइस जानते हैं news के बारे में कि ये टॉपिक news में हमें क्यों देखने को मिली है। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि एक इंडिपेंडेंट व्यक्ति को अपॉइंट किया जाए as a state election commissioner के पद के लिए, किसी ब्यूरोक्रेट को ना किया जाए, कि किसी नौकरशाहों को नहीं बल्कि किसी स्वतंत्र व्यक्ति को नियुक्त किया जाना चाहिए स्टेट इलेक्शन कमिश्नर की पद के लिए। तो ये पूरा मामला क्या है इसको थोड़ा सा मैं आपको समझाता हूं। तो अभी कुछ दिन पहले हमने देखा कि बॉम्बे हाई कोर्ट ने स्टे लगा दिया है कुछ म्युनिसिपल इलेक्शन नोटिफिकेशन के ऊपर, यानी कि जो गोवा के स्टेट इलेक्शन कमीशन के द्वारा जो इशू किए गए थे आ, कुछ म्युनिसिपल इलेक्शन नोटिफिकेशन, उस पर स्टे लगा दिया है बॉम्बे हाई कोर्ट ने। और इसके बाद स्टे लगने के बाद जो है आ, गोवा की जो सरकार है उसने ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के पास अपील दायर करी। फिर उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने बिल्कुल सही ठहराया कि हाई कोर्ट का जो ऑर्डर है म्युनिसिपल रिजर्वेशंस को लेकर, राइट, तो वो बिल्कुल ठीक है कि कुछ एरिया है वहां पर म्युनिसिपल रिजर्वेशंस होने चाहिए, और डायरेक्शन दिया स्टेट गवर्नमेंट को कि स्टेट गवर्नमेंट भी रिजर्वेशन से रिलेटेड नोटिफिकेशन जो है वो जारी कर दे, राइट। जो म्युनिसिपैलिटीज हम लोग को देखने को मिलती हैं जैसे कि मोरमुगांव, मडगांव, मापुसा, कुपेम, तो ये सब कुछ है और, और भी कुछ हम लोग को देखने को मिल रही है, जैसे कि हम बात करें सगुएम नगर पालिकाएं जो हैं, म्युनिसिपैलिटीज जो हैं, तो कहा गया कि अगले दस दिन के अंदर ये नोटिफिकेशन जो है वो जारी करें गोवा स्टेट गवर्नमेंट इनके रिजर्वेशन को लेकर, इन म्युनिसिपैलिटीज के रिजर्वेशन को लेकर। और डायरेक्शन ये भी दिए कि स्टेट इलेक्शन कमीशन को कि वो अपनी पूरी इलेक्शन की जो प्रोसेस है वो तीस अप्रैल तक कंप्लीट करते हैं, राइट। और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने क्या ऑब्जर्व किया या उनका क्या जजमेंट था, कि स्टेट इलेक्शन कमिश्नर जो है वो एक इंडिपेंडेंट पर्सन जो है वो होने चाहिए। तो इंडिपेंडेंट पर्सन नॉट ब्यूरोक्रेट, ये चीज कही ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कि एक ब्यूरोक्रेट को नहीं बल्कि एक इंडिपेंडेंट पर्सन को स्टेट इलेक्शन कमिश्नर के पद के लिए अपॉइंट करना चाहिए। ये जरूरी इसलिए भी है क्योंकि ये गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट एम्प्लॉइज को पावर देता है, गवर्नमेंट एम्प्लॉइज को एक्स्ट्रा चार्ज देता है कि वो स्टेट इलेक्शन कमिश्नर बनकर जो है वो सामने आए। मतलब कि कुल मिलाकर गवर्नमेंट के ही जो एम्प्लॉइज हैं वो स्टेट इलेक्शन मतलब कमिश्नर बन जाते हैं। तो, तो अब अगर गवर्नमेंट की एम्प्लॉय ही स्टेट इलेक्शन कमिश्नर बनेंगे तो इंडिपेंडेंट तरीके से वो चार्ज नहीं ले पाएंगे क्योंकि वो गवर्नमेंट के एम्प्लॉय होंगे, और कहीं ना कहीं से गवर्नमेंट के एम्प्लॉय अगर वो होंगे तो उनके ऊपर गवर्नमेंट जो है वो इनडायरेक्टली किसी तरीके का प्रेशर क्रिएट कर सकती है, जिससे कि फेयर और फ्री तरीके से इलेक्शन जो है वो कंडक्ट नहीं हो पाएगा, free and fair election conduct नहीं हो पाएगा, ट्रांसपेरेंट तरीके से इलेक्शन कंडक्ट नहीं हो पाएगा, क्योंकि अल्टीमेटली जो व्यक्ति इंडिपेंडेंट तरीके से काम करना चाहते हैं तो उनकी पोस्ट हाई होनी चाहिए। बट अगर वो गवर्नमेंट के अंडर ही होंगे, गवर्नमेंट के एम्प्लॉय होंगे, तो ऑब्वियस सी बात है कहीं ना कहीं उनके ऊपर प्रेशर क्रिएट किया जा सकता है अलग अलग प्रकार का, जिससे कि वो फेयर और ट्रांसपेरेंट तरीके से, फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट तरीके से इलेक्शन कंडक्ट नहीं करवा पाएंगे, right. State should also appoint independent person as election commissioner. Election commissioner के तौर पर भी इंडिपेंडेंट पर्सन को ही अपॉइंट करना चाहिए, ऐसा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, राइट। ये वाली बात है। इसकी आवश्यकता क्या है? तो कोर्ट का कहना यह है कि ये काफी डिस्टर्बिंग है ये देखना कि कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो है जो कि स्टेट इलेक्शन कमीशन के तौर पर एड ऑन जॉब कर रहा है, तो कहीं ना कहीं उसकी जो एक्चुअल जो जॉब है, एक्चुअल जो उसकी पोस्ट है, वो ऑब्वियसली बात है गवर्नमेंट के नीचे ही हम लोग को देखने को मिलेगी। क्योंकि देखो आप मेरी बात को समझना ध्यान से, जैसे कि आप कल को IAS ऑफिसर भी बनोगे तो भी आप किसके डायरेक्शन पर काम करोगे? मिनिस्टर्स के डायरेक्शन पे आप काम करोगे, राइट। अगर आप किसी मिनिस्ट्री से अटैच होगे तो उस मिनिस्ट्री के अल्टीमेट हेड कौन होंगे? मिनिस्टर होंगे, राइट। और इलेक्शन को फ्री एंड फेयर करना है तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला कि इंडिपेंडेंट पर्सन को लाओ, जैसे कि एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, लेजिस्लेटिव, इनके इंडिपेंडेंट फंक्शन होते हैं, बट हम जानते हैं कि लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव जो है वो लिंक रहते हैं, एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेटिव के नीचे काम कर रहे होते हैं। जैसे कि आप परमानेंट एग्जीक्यूटिव बनने वाले हो आगे चल के जब IAS ऑफिसर बनोगे, आईपीएस बनोगे, है कि नहीं, राइट। तो यहां पर कहा गया कि एक इंडिपेंडेंट तरीके से, यानी कि ये सब झोल, यानी कि ये जो पूरी जो सिस्टम है उससे बाहर के किसी व्यक्ति को अपॉइंट करो, इंडिपेंडेंट व्यक्ति को अपॉइंट करो, जिससे कि उसके ऊपर किसी प्रकार का प्रेशर ना हो किसी तरीके का, या किसी प्रकार की उसके अंदर लालच ना हो कि वो अगर किसी के फेवर पे काम करता है तो आगे चल के जो बॉडी आएगी पावर में उसके लिए फेवर वाला काम करेगी, तो वो करप्शन और ये सब झोलमोल हम लोग को देखने को मिलेगा। तो ये चीज यहां पर कही गई, और जो कॉन्स्टिट्यूशन का जो मैंडेट है उसको यहां पर बताया कि जिसके चलते जो ड्यूटी होती है स्टेट की कि उसको स्टेट इलेक्शन कमीशन के साथ किसी प्रकार का इंटरफेरेंस नहीं रखना है, तो वो ड्यूटी फेल हो जाएगी। और ये यही चीज उन्होंने इलेक्शन कमिश्नर के लिए भी दी हुई है। और आपको बता दें हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर इस बारे में भी कहीं पर भी कुछ ऐसा मेंशन नहीं कि किस व्यक्ति को जो है वो किस व्यक्ति की क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए स्टेट इलेक्शन कमीशन, कमीशन में जाने के लिए, कमिश्नर बनने के लिए, या फिर इलेक्शन कमिश्नर बनने के लिए। अच्छा, एक क्वेश्चन है, अगर आपने ध्यान से इस टॉपिक को लक्ष्मीकांत की पॉलिटी से पढ़ा होगा तो इसका आंसर आप जरूर दे दोगे, अगर नहीं पढ़ा तो पढ़ना, फिर इस क्वेश्चन का आंसर देना। आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताओ कि टोटल हमारे यहां पर कितने, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग, ध्यान से सुनना मेरे क्वेश्चन को, थोड़ा ट्रिकी है, कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग इलेक्शन कमिश्नर्स या इलेक्शन कमीशन के अंदर टोटल कितने मेंबर हो सकते हैं? क्या लिखा है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कि टोटल कितने मेंबर्स हो सकते हैं इलेक्शन कमीशन के अंदर या स्टेट इलेक्शन कमीशन के अंदर? बताओ जरा इसका आंसर, देखते हैं कि किसने चीज को पकड़ लिया है और किसको पता है इसका क्या करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, तो ये था गाइस पूरा ओवरऑल टॉपिक। होपफुली आपको अच्छे से पूरी चीज क्रिस्टल क्लियर हुई होगी। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को कवर कर रहे हैं। गाइस डिस्कस करेंगे डिस्ट्रिक्ट मेडिकल बोर्ड के बारे में, जिला चिकित्सा बोर्ड के बारे में। तो बताया जा रहा है कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को कहा है कि सरकार रिस्पॉन्ड करें, एक पिटीशन का रिप्लाई करें जो कि डिस्ट्रिक्ट मेडिकल बोर्ड के गठन से रिलेटेड, कॉन्स्टिट्यूशन एस्टेब्लिशमेंट से रिलेटेड हमें देखने को मिल रही है, जिसमें एक्सपर्ट गायनेकोलॉजिस्ट और इवन पेडिट्रिशियन हम लोग को देखने को मिलेंगे जो कि रेप सर्वाइवर की मदद करेंगे। स्त्री रोग विशेषज्ञ होंगे, बाल रोग विशेषज्ञ इसमें होंगे, राइट, जो कि मदद करेंगे रेप सर्वाइवर की, राइट। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है। कोर्ट ने यह भी कहा है कि जिन भी महिलाओं का रेप होता है और वो महिला अगर प्रेग्नेंट हो जाती है तो उनको प्रॉपर तरीके से बताया जाना चाहिए उनके लीगल राइट्स के बारे में, राइट, कि क्या-क्या अधिकार उनके पास है, उनकी प्रॉपर उनको जानकारी दी जानी चाहिए। तो पूरा मामला क्या था, तो इस पर हम लोग थोड़ी बात करें तो कोर्ट की सुनवाई चल रही थी। चौदह साल की एक रेप सर्वाइवर थी जो कि डिमांड कर रही थी अबॉर्शन के बारे में, उनकी डिमांड थी, तो उस पर पूरी सुनवाई चल रही थी। बट एक रिपोर्ट जब मेडिकल बोर्ड की तरफ से आई तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें उस रिपोर्ट को रेफर करने के लिए कहा। तब उन्होंने अपनी पिटीशन को, प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करने वाली जो उनकी पिटीशन थी उस, उसको उन्होंने विड्रॉ कर दिया था, राइट। तो ये चीज इस प्रकार की देखने को मिली। और गाइस इस प्रकार के कानून को लाने की क्या आवश्यकता हमें बताई जा रही है, इस प्रकार के बोर्ड को लाने की क्या आवश्यकता है, तो इस प्रकार के बोर्ड जब सेटअप होंगे गाइस तो काफी ज्यादा मदद मिलेगी रेप सर्वाइवर्स को। यहां पर बताया जा रहा है कि जैसे कि रेप सर्वाइवर को बहुत बाद में जाकर पता लगता है कि वो प्रेग्नेंट है, राइट, और उसके बाद फिर वो एबॉर्शन वगैरह नहीं करवा पाती, क्योंकि हमारे यहाँ कुछ ऐसे कानून हम लोग को देखने को मिलते हैं जो कि रिस्ट्रिक्शन लगाते हैं महिला की रिप्रोडक्टिव चॉइस के ऊपर, उनकी पर्सनल लिबर्टीज के ऊपर, बॉडीली ऑटोनॉमी के ऊपर। तो ऐसे कानून को हटाने के ऊपर जोर जो है वो डाला जा रहा है, राइट। और डिस्ट्रिक्ट मेडिकल बोर्ड्स के थ्रू जो रेप सर्वाइवर होंगी उनको काफी मदद इस प्रकार से मिलेगी कि उनको और ट्रॉमा नहीं फेस करना होगा, एक्सपर्ट्स के वो कॉन्टेक्ट में होंगे, जो एक्सपर्ट्स जो रेप सर्वाइवर के जो फिजिकल, इमोशनल और मेंटल जो हेल्थ है उसको ठीक करने में काफी मदद करेंगे, राइट। और काफी सारी अफेक्टेड महिलाएं जो होती हैं, इवन रेप सर्वाइवर्स ऑल्सो, तो उन्होंने ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के पास भी अप्रोच किया है 1971 के कानून के अगेंस्ट। जो 1971 का जो कानून है ना, medical termination of pregnancy act 1971, इसका सेक्शन 3 क्या बोलता है कि एक महिला जो है वो 20 हफ्तों के बाद प्रेग्नेंट होने के 20 वीक्स के बाद एक महिला जो है वो अबॉर्शन नहीं करा सकते, राइट। तो ये कानून बोलता है। तो इस कानून के अगेंस्ट काफी सारे केसेस हम लोग को देखने को मिल रहे हैं जो कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट जो है वो डील कर रही है, राइट। काफी सारे केसेस इस प्रकार के सामने आ रहे हैं, राइट। और बताया जा रहा है कि an exception to the law is made if a registered medical practitioner certifies to a court that the continued pregnancy is life threatening for the mother. मतलब कि अगर कोई, अ, मतलब मेडिकल प्रैक्टिशनर जो है वो सर्टिफिकेट देकर बोलते हैं, बताते हैं कि उस महिला का, अ, मतलब यानी कि कंटिन्यू रहना, उसकी प्रेगनेंसी को कंटिन्यू करना उसकी हेल्थ के लिए या उसके बेबी के हेल्थ के लिए काफी खतरा है, तब उस समय एबॉर्शन को जो है वो अलाउ किया जा सकता है। और medical termination of pregnancy amendment bill 2020 ये पास किया गया था लोकसभा के द्वारा और राज्यसभा में ये डिस्कस किया जाना है, राइट। और इसके बारे में हालांकि मैं पहले भी आप लोग को पढ़ा चुका हूं। इस पर्टिकुलर अमेंडमेंट बिल के अंदर 20 हफ्तों की लिमिट को 24 हफ्ते करने की बात की जा रही है अंडर, अंडर स्पेशल सर्कमस्टेंसेस, ठीक है। तो ये इस बिल के बारे में ही मैंने आपको डिटेल में पढ़ाया हुआ है, इसकी मैंने आपको एक बेसिक जानकारी दी है, राइट। और एबॉर्शन वर्सेस फंडामेंटल राइट्स की अगर हम लोग बात करें, गर्भपात बनाम मौलिक अधिकार की बात करें, तो ये चीज बहुत ध्यान से सुनना, ये मेंस के लिए भी आपके काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट होने वाला है। The right to exercise reproductive choice is the right to choose whether to conceive and carry pregnancy to its full term और टू टर्मिनेट इट। यानी कि जो चॉइस है एक महिला की कि उसको प्रेगनेंसी को अपनी कंटिन्यू रखना है या फिर नहीं रखना है, वो एक महिला की पर्सनल चॉइस होनी चाहिए, उसकी रिप्रोडक्टिव चॉइस होनी चाहिए। This choice is at the core of one's privacy, dignity, personal autonomy, bodily integrity, self determination and right to health recognized by Article 21 of the Constitution. Article 21 जो है हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के, उसके अंडर ये पूरी चीज होती है। तो इसलिए महिलाओं को इस प्रकार के राइट दिए जाने चाहिए ये चूज करने के लिए कि उनको अपनी प्रेगनेंसी को कंटिन्यू रखना है या फिर नहीं रखना है। उनकी री-, उनको रिप्रोडक्टिव ऑटोनॉमी दे दी जानी चाहिए, उनको चॉइस दिया जाना चाहिए कि उनको कंटिन्यू रखना है या नहीं रखना, राइट। तो ये चीज है, तो ये आप मेंशन कर सकते हैं अपने, अ, अ, इसमें मेंस के अंदर ये वाले पॉइंट्स, राइट। अ, इवन पेपर 2 में भी आ सकता है, इवन पेपर 4 में भी आ सकता है। तो ये था गाइस पेपर 2 से रिलेटेड पूरे टॉपिक्स जो हमने डिस्कस किए। अब हम लोग बात करेंगे पेपर 3 के टॉपिक्स पे। तो देखो यहां पर दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स और दूसरी production linked incentive scheme PLI scheme, तो और एपीआई। तो ये दोनों चीजों के बारे में मैं आप लोग को डिटेल में एक्सप्लेन कर चुका हूं। मैं चाहूंगा कि आप थोड़ा सा रिवाइज करिए प्रीवियस मैगजीन को, पिछले महीनों की मैगजीन को उठाकर, राइट, और इन दोनों, अ, चीज को कवर करिए। जिन स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी कवर कर लिया वो रिवाइज कर लिए, जिन्होंने नहीं कवर किया ये वाले टॉपिक, जो स्टूडेंट नए हैं, आप, मैंने आपको बताया कि टेलीग्राम का अपना डिस्कशन ग्रुप है, वहां पर मैसेज कर दीजिएगा। इन दोनों के जो अ, किस वीडियो में कहां पर मैंने ये टॉपिक्स पढ़ाए थे उसकी जानकारी आपको मिल जाएगी। आसान भाषा में मैं आपको बताऊं, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव जो है इसमें बेसिकली, अ, प्रमोट करती है सरकार कि मैन्युफैक्चरर्स जो है वो ज्यादा से ज्यादा मैन्युफैक्चरिंग करें एक स्पेसिफिक सेक्टर के ऊपर। तो सरकार एक स्पेसिफिक सेक्टर के बारे में बताती है और उस पर मैन्युफैक्चरर को वेरियस इंसेंटिव्स प्रोवाइड करती है कि वेरियस इंसेंटिव दिए जाते हैं मैन्युफैक्चरर्स को एक प्रोडक्ट को, अ, प्रोड्यूस करने के लिए, मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए। तो ये प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम के अंडर आता है। और एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स के लिए प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव्स हम लोग को, अ, इंसेंटिव स्कीम हम लोग को देखने को मिल रही है। और ये एपीआई क्या होता है, तो आसान भाषा में दवाइयों को बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल होता है उसको एपीआई कहते हैं। ठीक है, दवाइयों को बनाने के लिए रॉ मटेरियल को एपीआई कहते हैं। और इस रॉ मटेरियल के ऊपर हम लोग जो है वो डिपेंडेंट है चाइना के ऊपर बहुत ज्यादा। चाइना से हमारी कंट्री के अंदर बहुत ज्यादा ये रॉ मटेरियल आता है एपीआई को बनाने, यानी कि ये एपीआई आता है मेडिसिन को बनाने के लिए। तो इसलिए अगर हमारे पास ये रॉ मटेरियल अगर हमारे पास प्रॉपर तरीके से बन जाएगा, एपीआई अगर हम खुद ब खुद हमारी कंट्री में बनाना शुरू कर देंगे, इसका प्रोडक्शन शुरू हो जाएगा, तो हमें इंपोर्ट नहीं करवाना होगा, चाइना के ऊपर हमारी डिपेंडेंसी जो है वो खत्म हो जाएगी। और सरकार ने 33 एप्लीकेशन जो है वो अप्रूव करी है, राइट, जिसमें 5082 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट जो है वो लगने वाला है, राइट। और ये प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव के थ्रू ये चीज बताई जा रही है।